Hello traders and welcome to the studio members. आज हमने कोटक महिंद्रा बैंक को ट्रेड किया था एंड डेली टाइम फ्रेम पर बड़ा इंटरेस्टिंग सेटअप था इसका, क्योंकि पिछले तीन दिन से हम इसको ट्रैक कर रहे थे एंड तीन दिन से मार्केट क्या कर रही है, अपने लोस को डाउन साइड की तरफ एंड हाइस को डाउन साइड की तरफ शिफ्ट कर रही है। ये फाइव मिनट्स का टाइम फ्रेम है। इसके अंदर आज हमको आर आर रेशियो मिला है वन इस टू फोर से ज़्यादा का आर आर रेशियो मिला है, बिकॉज थ्री थाउजेंड के अराउंड हमारा रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो था, रिस्क था। डेली टाइम फ्रेम पर देखिए इस कोटक महिंद्रा बैंक को आप पिछले तीन दिन से इसकी volume अभी हमने ऑफ कर रखी है एंड सिर्फ हाइस एंड लोज को देखिए, यहाँ पर कुछ एक मार्किंग हम कर देते हैं। चलिए एरो से समझिएगा, लो लो लो, हाई देखिए नीचे की तरफ जा रहे हैं एंड लोज भी देखिए नीचे की दिशा में जा रहे हैं। एक पूरा डाउन ट्रेंड आपको पिछले तीन दिन से दिखाई पड़ेगा। इसके बाद में सारी मार्किंग्स को रिमूव करके यहाँ पर एक जोन ड्रॉ करते हैं। अभी जोन से समझिएगा कि प्राइस ने पिछले जो भी जोन हम ड्रॉ करेंगे पिछले तीन दिन से उस जोन के नीचे क्लोजिंग नहीं दी, प्राइस ऊपर ओपन हो रहा है, इन लेवल के ऊपर ही जाकर के क्लोजिंग भी कर रहा है। आज की जब आप ओपनिंग देखोगे तो बिल्कुल हमारे इस लेवल के नीचे इसने ओपनिंग दी है और जैसे ये वीकनेस हमको शो हुई, क्योंकि देखिए प्राइस में पिछले तीन दिन से दो ग्रीन कैंडल और एक ब्लैक कैंडल, जैसे कि यहाँ पर हम मार्क करें तो ये देखिए तीन दिन से वॉल्यूम्स नीचे की तरफ जा रही है एंड प्राइस हाई लगा रहा है। एंड इसके बाद में देखिए प्राइस ने अचानक से डाउन की तरफ अपने मूव्स स्टार्ट कर दिए एंड volume से जो प्रॉपर एक क्लियर इंडिकेशन हमको मिल रहा था, एक सेल साइड का इंडिकेशन मिल रहा था और आज एक बड़ा मूव मिल सकता है हमें कोटक महिंद्रा बैंक के अंदर, ऐसा सोच करके ही हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। हालांकि आरबीआई की पॉलिसी कुछ मॉनेटरी पॉलिसी वगैरह हो रही थी तो उसका इम्पैक्ट कुछ कुछ पड़ा है, बिकॉज निफ्टी अप में जाते जाते उसने अचानक से डाउन साइड का मूवमेंट दिखा है, ज़ीरो पॉइंट फाइव जीरो परसेंट का मूवमेंट निफ्टी में दिखा। ट्रेड बुक ओपन कर लेते हैं एंड कितनी क्वांटिटीज़ के साथ ट्रेड एग्जीक्यूट किया है, एंट्री पॉइंट्स वगैरह, टाइमिंग वगैरह आप देख सकते हो यहाँ पर, और टाइमिंग हम शो नहीं करते हैं। सो ऑर्डर बुक में आप देखिए क्वांटिटीज़ देख सकते हो, 650 क्वांटिटी के साथ में हमने ये ट्रेड अपना एग्जीक्यूट किया था। One eight two eight point seven zero पर अपनी प्रॉपर हमने एंट्री दी थी। चार रुपये चालीस पैसे का हमारा स्टॉप लॉस लगा था, अट्ठारह सौ तैंतीस रुपये दस पैसे एग्जैक्ट जो हमको प्राइस मिला था एसएल का था। एंड पेज को एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। मैक्सिमम स्टॉक आप देखोगे आज के दिन में उन्होंने रेड क्लोजिंग ही की है, बैंकिंग सेक्टर्स के मैक्सिमम स्टॉक्स सारे के सारे। एंड अपना स्टॉक पूरे दिन डाउन साइड के मूवमेंट में रहा है, हालांकि लास्ट में आते आते इसने थोड़ा बहुत हमें साइडवे मूवमेंट दिखाया था। हालांकि साइडवेजनेस में भी ये नहीं था कि प्राइस हमारा अप साइड में चला जाएगा, बिकॉज फाइनेंशियल सर्विस को जब आप देखोगे तो उसने एक भी रेजिस्टेंस सेकेंड हाफ के बाद में लोअर टाइम फ्रेम पर एक भी रेजिस्टेंस उसने ब्रेक नहीं किया। सो एक ठीक ठाक प्रॉफिट हमें कोटक के अंदर देखने को मिला। देखिए thirteen thousand six hundred eighty two rupees and fifty fifty पैसे का प्रॉफिट है, विच इज़ इनफ इंट्राडे के अकॉर्डिंग एक ठीक ठाक प्रॉफिट। इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। एंड सेकेंड हाफ में जिस तरह का मूवमेंट हो रहा था ना, क्योंकि उसको लाइव हम देख रहे थे जब आरबीआई गवर्नर अपनी स्पीच वगैरह दे रहे थे, उस उस बीच में जो फ्लक्चुएशंस हो रहे थे, इसीलिए भी जो आपके इलेक्शंस होते हैं, पॉलिसीज़ वगैरह आती हैं, रिजल्ट्स होते हैं, बहुत ज़्यादा देखोगे हाई वोलेटिलिटी आपको दिखाई पड़ेगी स्टॉक्स में। तो काफ़ी ज़्यादा एक, एक तरह से बोला जाता है कि डेंजरस होती है सिचुएशन, क्योंकि मार्केट कब कहाँ से पलट जाएगी पता नहीं सकते हम लोग। सो एक ठीक ठाक मूवमेंट और एक अच्छा प्रॉफिट हम लोगों ने आज के Session में निकाला। आगे का जो वीडियो है एक तरह से हम कोटक के ट्रेड्स को समझाने की कोशिश करेंगे एंड क्लास की रिकॉर्डिंग जो थी उसमें वन टू वन Sessions अपने हुए थे जिसमें हम ट्रेड डिस्कस कर रहे थे, तो वो पूरा का पूरा एक ट्रेड डिस्कशन आपको आगे के वीडियो में देखने को मिलेगा। हालांकि लाइव मार्केट में जितना भी सपोर्ट होता है वो तो लाइव मार्केट का होता है, अलग है, बट जो शाम की क्लासेस थी ये वो क्लासेस, जितनी भी मार्किंग्स हैं इनको कर देते हैं हम लोग रिमूव। डेली टाइम फ्रेम और बस समझिएगा कि एक ग्रीन कैंडल को हम लोग पकड़ेंगे और वही अपनी इंपॉर्टेंट कैंडल बन रही है, जैसे कि ये बड़ी वाली कैंडल, एंड इसके बाद में जो कैंडल अपनी है वो ये वाली ग्रीन वाली कैंडल है। अब इसमें है क्या, एक तरह से ये डिक्रीजिंग लोज हैं। डिक्रीजिंग लोज क्या करते हैं, हमारे लिए एक स्विंग्स रेडी करके देते हैं कि जहां से मार्केट के अंदर होने वाली मूवमेंट को हम लोग प्रिडिक्ट कर सकते हैं। ये जो स्विंग्स लगते हैं ना, higher high higher lows, higher high higher lows, like one two three four इस तरह के। तो ये जो स्विंग होते हैं, स्विंग लाइक के जो पॉइंट्स बनते हैं, टर्निंग पॉइंट्स एक दो तीन चार, ये वाले जो पॉइंट्स होते हैं ना, हम इन्हें प्रेडिक्ट कर सकते हैं। अब इसमें फर्स्ट पहली चीज़ तो ये कि डिक्रीजिंग लोज के ऊपर तो हम लोग डिस्कशन करेंगे, बट इन स्विंग्स को डिक्रीजिंग लोज के ही थ्रू नहीं, और भी कई सारी फॉर्मेशन है, उन फॉर्मेशंस के थ्रू भी हम लोग स्विंग्स को आइडेंटिफाई करते हैं। अभी के लिए देखिए कि हम लोग अगर डिक्रीजिंग लोज के थ्रू ही मार्किंग अगर स्टार्ट कर देते हैं ना, तो आपको बहुत सारी कंफर्मेशन यहाँ से मिलेंगी, काफ़ी सारा कॉन्फिडेंस गेन करोगे आप कि अगर हम लोग डिक्रीजिंग्स के अकॉर्डिंग ही लेवल मार्क करते हैं तो एक हमें एक पॉइंट ऑफ एक्शन मिल सकता है ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए। पहली बात। दूसरी चीज़, हमने यहाँ पर फोर्थ ऑफ अगस्त का हाई मार्क कर लिया। अब इसके बाद में देखिए मार्केट क्या कर रही है, एक एक चीज़ को हाइज एंड लोज को समझिए। एक हाई यहाँ पर लगा, मार्केट ने क्या किया ना, ओपनिंग हमारे इस कैंडल के बाहर जाकर के दी एंड क्लोजिंग रेंज के अंदर कर दी। उसके अगले दिन वापस से प्राइस ने इस ग्रीन वाली कैंडल के हाई पर जाकर के रिजेक्शन लिया, फिर से देखिए मार्केट यहाँ पर आई और क्लोजिंग जो दी है इस ग्रीन वाली कैंडल के अंदर ही दी है। इसके बाद में जो नोटिस करने वाली चीज़ एक है वो ये कि इनके हाइज नीचे की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं और जो लोज हैं ये भी नीचे की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। एक तरह से मूवमेंट्स यहाँ पर ये बन रहा है कि ग्रीन वाली कैंडल के फॉर्म हो जाने के बाद में मार्केट हमें डाउन साइड के मूव्स दिखा रही है एंड यहाँ पर हो क्या रहा है, वॉल्यूम्स भी इंक्रीज हो रही हैं। हालांकि इससे पहले देखिए वॉल्यूम्स कम हो रही थी एंड प्राइस थोड़ा थोड़ा अप साइड की तरफ दिख रहा था, बट जैसे ये वाली कैंडल बनी volume इंक्रीज हो गई, तो कुल मिलाकर के ये जो ग्रीन वाली कैंडल ये काफ़ी पावरफुल कैंडल बन गई। एंड एक जोन की हम आपसे बात कर रहे थे, जैसे कि ये वाला जोन, ये अब देखिए ये जो eight one eight two six की लाइन है, बार बार प्राइस हमारा इस रेंज के अंदर ही ओपनिंग और क्लोजिंग दे रहा है। यहाँ पर आज जो हुआ है, इस ब्लैक वाली कैंडल के बाहर मार्केट ने अपनी ओपनिंग दिखाई। लोअर टाइम फ्रेम पर, लोअर टाइम फ्रेम पर आप देखोगे तो समझ में आएगा, प्राइस ने इस रेंज के बाहर अपनी ओपनिंग दिखाई। वापस से देखिए मार्केट ने क्या किया है, रीटेस्ट के लिए ये अप साइड की तरफ गई एंड यहाँ से डाउन साइड की। ये चीज़ें हम लोग समझेंगे लोअर टाइम फ्रेम पर। बहुत सारी चीज़ें देखिए ऐसी हैं ना कि स्टॉक्स को जब हम लोग ट्रेड करने के लिए आते हैं तो एक तरह से शांत दिमाग के साथ में और बहुत काम सिचुएशन में बैठ कर के ट्रेड एग्जीक्यूट होते हैं। हम लोग हड़बड़ी नहीं करते कि जिस तरह से ऑप्शंस के अंदर होता है कि स्कैल्पिंग, बस एक कैंडल लेकर के बाहर निकल गए, एक कैंडल दो कैंडल, वो हमें पता है कि आप एक दो कैंडल लेने के लिए जाओगे ना, दे करके लॉस ही आते हो। एटलीस्ट लास्ट में जब मार्केट क्लोज होती है ना तो मैक्सिमम लोग लॉस में बैठे होते हैं, फिर भी समझ में नहीं आता है। आजकल तो इतनी सारी वो हो रहा है कि लाइव स्ट्रीम है, ये चल रहा है, वो चल रहा है, सब कुछ है, जहाँ देखो आप वहीं पर खुद पर आप फोकस नहीं कर सकते। मॉरल ऑफ द स्टोरी, अगर खुद पर फोकस करना है तो इन स्कैल्पर स्कैल्पिंग से, दौड़ भाग से, फटाफट के ट्रेड से, वन कैंडल टू कैंडल्स के ट्रेड से बाहर निकलना होगा और बैठ करके आराम से कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले एक होमवर्क करो। प्राइस एक्शंस में मास्टरी करनी है ना, स्टॉक्स को ट्रेड करो। जेब में पैसा होगा तब तो आगे चल करके आप ट्रेड करोगे, सारा पैसा प्रैक्टिस में ही आप निकाल दोगे, कुछ नहीं बचता है जेब में। बाद में ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए भी पैसा, वो तो छोड़ दो, आपको बुक खरीदने के लिए पैसा नहीं बचता है बाद में। और ये सारी चीज़ें ऐसी नहीं कि मनगढ़ंत कहानियाँ बोल रही हैं, सच्चाई है। तो कुल मिलाकर के ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले कम से कम अपना होमवर्क ही आप पता लगा लो कि एक्चुअली हमें करना ही क्या होता है, क्या करना होगा एक ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले। सिचुएशंस को समझो, कैंडल्स को रीड करो, कैंडल्स से कैंडल को कनेक्ट करो, वॉल्यूम्स के थ्रू कैंडल्स के स्ट्रेंथ को पकड़ो, एक पॉइंट ऑफ एक्शन निकालो, अपने लेवल्स ड्रॉ करो जिस पर से आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। यूँ ही नहीं कि मार्केट खुली आपने nine fifteen three twenty five ये सब मार्किंग करके ट्रेड एग्जीक्यूट करना स्टार्ट कर दिया, है ना। अब यहाँ पर देखिए जैसे ये ग्रीन वाली कैंडल है, इसको हमने मार्क कर लिया एंड यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट कैंडल हमने इसको मार्क कर लिया। अब आप खुद देखो कि यहाँ से आप लोग क्या रीड कर पा रहे हो। जब आप देखोगे समझोगे तो समझ में आएगा, देखना ही नहीं चाहते तो समझ में कहाँ से आएगा। सिंपल सी चीज़ है। अब यहाँ पर देखिए मार्केट ने नीचे की तरफ अपनी ओपनिंग दिखाई और रीटेस्ट होने के लिए ऊपर की तरफ ही चली गई। ट्रेड हमने कब एग्जीक्यूट किए इस चीज़ को भी देखेंगे। एंड यहाँ पर एक चीज़ आप और देखो, जो हमने ये ब्लैक वाली कैंडल मार्क की है, आप इसको और बैक में आ जाओ ना, आपको समझ में आ जाएगा कि प्राइस के सपोर्ट्स क्या बन रहे हैं। बाकी सारी चीज़ें आप छोड़ दो, ये है ना, ये बन रहा है एक स्विंग पॉइंट।
यहाँ पर आप सब
ये बन रहा है एक सपोर्ट एरिया। मार्केट यहाँ से कितनी अच्छी तरह से मूव कर रही है। एंड अभी कोटक महिंद्रा बैंक पूरा का पूरा जो गैप है ना इसका, मेरी पूरी उम्मीद है कि प्राइस अपना पूरा का पूरा गैप फिल करेगा इस तरह से। सपोर्ट, ये सपोर्ट वो बन जाने के बाद सब बता देंगे कि ये कौन सा शोल्डर है, राइट और लेफ्ट जो भी है। ये सब मार्केट क्लोज हो जाने के बाद में ये सारे इंडिकेटर, ये सारे पैटर्न समझ में आ जाते हैं। ट्रेड के टाइम में सब कहाँ चले जाते हैं। अगर आप इनके सब के चक्कर में रहोगे तो फिर ट्रेड्स वगैरह एग्जीक्यूट करने के समय में कुछ भी आपको दिखाई नहीं पड़ेगा। लेकिन जिस दिन से कैंडल्स को रीड करना सीख गए, कैंडल्स को समझना सीख गए, वॉल्यूम्स को पढ़ना सीख गए, वॉल्यूम्स को समझना सीख गए, तो ये सारी चीज़ें कुछ कुछ करके आप प्रिडिक्ट कर ले जाओगे। हालांकि हंड्रेड परसेंट तो सही नहीं ही कर सकते, लेकिन प्रिडिक्ट करने लगोगे क्या हो सकता है, पॉसिबिलिटीज़ क्या हैं। छोटा छोटा रिस्क लेकर के अपनी पॉसिबिलिटीज़ को चेक करो, टेक्निक्स को मजबूत करो, टेक्निकल एनालिसिस को और अच्छा करो, ट्रेड होने लग जाएगा। कुछ अलग से थोड़ी ना होता है। अब यहाँ पर देखिए एक लेवल हमने निकाल लिया। जो ये ब्लैक वाली लाइन आप देख रहे हो, इसको देखिए, इस ब्लैक वाली कैंडल के जस्ट लो को जब हमने मार्क किया तो हमें पता चल रहा है कि ये जस्ट एक स्विंग है। एक स्विंग एरिया के नीचे प्राइस पिछले तीन दिन से क्लोजिंग नहीं दे पा रहा है, ना ही ओपनिंग और ना ही क्लोजिंग। और आज के सेशन में क्या हुआ, प्राइस ने इसके नीचे एग्जैक्ट अपनी ओपनिंग दिखा दी। सिग्निफिकेशंस होते हैं प्राइस को पहचानने के। यहाँ पर देखिए क्या हुआ, ओपनिंग हमारे लेवल के नीचे हुई, क्लोजिंग भी यहीं हो गई। इसके बाद से देखिए फिर ओपनिंग नहीं हो पा रही है और फिर से जो हमारा एक लेवल है, एक सपोर्ट पॉइंट है, उसके नीचे मार्केट ने आकर की ओपनिंग दिखाई। अब आ जाते हैं हम लोग लोअर टाइम फ्रेम पर। इस जगह पर क्लोजिंग, ओपनिंग, यहाँ से मार्केट वापस से देखिए अप साइड की तरफ गई रिट्रेसमेंट के लिए, क्योंकि प्राइस ओपन हुआ है और सीधे नीचे की तरफ देखिए नाइन फिफ्टीन से सीधे नीचे की दिशा में गई। सारे लेवल्स हम ड्रॉ रिमूव कर देते हैं, एक लाइन ही हम सिर्फ यहाँ पर छोड़ेंगे जो कि ब्लैक वाली कैंडल का जस्ट लो है। मार्केट ओपन हुई, ओपन होते ही सीधे नीचे की तरफ आ गई, है ना। अब यहाँ से जैसे ही ये ऊपर की तरफ गई रिट्रेसमेंट करने के लिए, कोई शॉर्ट सेलिंग के कंफर्मेशंस नहीं है, बट अप में जाते ही देखिए यहाँ पर इसने क्या किया ना, हालांकि ये फाइव मिनट का टाइम फ्रेम है और आज जो एंट्री एग्जीक्यूट करने के लिए हमने टाइम फ्रेम यूज़ किया है वो बहुत lower time frame like one one minute और थ्री मिनट का टाइम फ्रेम था, वहाँ पर जाकर के हमने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। आप देखिए थ्री मिनट्स के टाइम फ्रेम पर इस जगह पर मदर फॉर्म हो रही हैं। यहाँ पर देखिए बहुत सारी मदर कैंडल्स आप देखोगे बन रही हैं, कंफर्मेशंस थे। अब इसको और लोअर टाइम फ्रेम पर आ जाओगे, हालांकि वन मिनट के टाइम फ्रेम बहुत ज़्यादा रिस्की टाइम फ्रेम होता है, हम बहुत कम ही उसका यूज़ करते हैं। वन मिनट के टाइम फ्रेम पर यहाँ पर और कई सारे सपोर्ट्स लगातार ब्रेक हो रहे थे, जिसके साथ में हमने यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था।
सो स्टॉप लॉस जो हमने रखा था बिल्कुल जस्ट स्विंग का अपना स्टॉप लॉस रखा था एंड जैसे ही मदर कैंडल्स ब्रेक होने लग गए थे यहाँ पर हम लोगों ने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था। हालांकि ये एक एग्रेसिव एंट्री थी बिकॉज रिट्रेसमेंट को कोई चांसेस लग नहीं रहे थे, वॉल्यूम्स लगातार बढ़ते चले जा रहे थे। जो ओपन इंटरेस्ट था इसका ओपन इंटरेस्ट भी एंड आज बिड प्राइस में भी बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशंस हमको दिख रहे थे, जिस वजह से हमने यहाँ पर एक एग्रेसिव एंट्री ली थी। सो कन्फर्मेशंस तो यही थे कि मदर कैंडल के टूटने के बाद हम लोगों ने अपनी एंट्री ली थी, बट जो एंट्री मिली थी लेट एंट्री मिली थी, तो यहाँ कहीं पर अपना ये ट्रेड एग्जीक्यूट हुआ था। सो ये स्टॉप लॉस था एंड इस जगह पर अपने ट्रेड्स एग्जीक्यूट हुए थे। दस बजकर इक्कीस या बाईस मिनट पर शायद एंट्री मिली थी। एंड जो टारगेट हमने लगाए थे अपने टारगेट, आप फिर से देखोगे कि डेली टाइम फ्रेम पर ये जो ग्रीन वाली कैंडल बन रही है जस्ट यहाँ पर अपने टारगेट्स हमने बुक की थी इस लाइन के पास में, क्योंकि यही हमारा सपोर्ट एरिया था। अब समझ में आ रहा है ना कि एंट्री लेने के लिए हमने इस ब्लैक वाली कैंडल को अपनी इंपॉर्टेंट कैंडल माना है, यहाँ पर अपने एंट्रीज के कंफर्मेशंस लिए एंड टारगेट हमने लगाया जस्ट जो हमारा लेटेस्ट स्विंग था, यहाँ पर हमने अपने टारगेट्स बुक किए। सिर्फ प्राइस का ही नहीं, यहाँ पर वॉल्यूम्स के भी आपको प्रॉपर कंफर्मेशंस मिलेंगे। देखिए जैसे प्राइस आपका अप साइड की तरफ जा रहा है ना, इस जगह पर ये तो एक रेजिस्टेंस है, ये पॉइंट अपना एक रेजिस्टेंस पॉइंट है। अचानक से देखिए वॉल्यूम्स आपकी गिरने लग गई है ना, लगातार आपकी जो वॉल्यूम्स हैं ये गिर रही हैं और यहाँ पर क्या हो रहा है, volume इंक्रीज हो गई, जो नेगेटिव साइड की वॉल्यूम्स है ना। अब फिर से वही चीज़ लोअर टाइम फ्रेम पर देखोगे जाकर के आपको प्रॉपर कंफर्मेशंस दिखाई पड़ेंगे। सेम चीज़ यहाँ पर लगातार आप देखिए जो वॉल्यूम्स हैं ये इंक्रीज हो रही हैं, सेलर्स हावी हो रहे हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए, वापस प्राइस फिर उस लेवल उस रेंज पर गया नहीं। वॉल्यूम्स का बहुत बड़ा रोल होता है जब भी हम लोग प्राइस एक्शंस को ट्रेड करते हैं ना, तो विदाउट volume आप प्राइस एक्शंस को ट्रेड नहीं कर सकते, क्योंकि जो उसकी स्ट्रेंथ होती है वो volume से ही आपको समझ में आएगी। इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। हमारा यहाँ तक नहीं निकलना हो सकता था ना कि इसी जगह से हम अपना ट्रेड ऑफ कर देते, लेकिन यहाँ पर हम नहीं निकले बिकॉज ये जो कन्फर्मेशंस थे ना, आप लगातार देखोगे कि जो सेलर्स थे, जो नेगेटिव वॉल्यूम्स हैं वो बढ़ रही थी, वो इंक्रीज़ हो रही थी, लगातार इंक्रीज़ हो रही थी, लगातार। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर, यहाँ पर, और जैसे हमको हमारा टारगेट मिला यहाँ से हम लोग हो गए एग्जिट। सो ओवरऑल ये अपना ट्रेड था आज का। आई होप कि समझ में आया होगा। बहुत ज़्यादा कुछ टेक्निकल चीज़ें हमने इसके अंदर इंक्लूड नहीं की हैं और ना ही बहुत ज़्यादा ये डीप ट्रेड था, कोई बहुत सिंपल सा ट्रेड था। एक रेजिस्टेंस हमने मार्क किया, वहाँ पर अपने एंट्रीज़ के कंफर्मेशंस लिए, जैसे कि लोअर टाइम फ्रेम पर भी हमने आपको बताया, एंड वॉल्यूम्स के थ्रू आप जाओगे तो वॉल्यूम्स भी प्राइस अप में जा रहा है, वॉल्यूम्स गिर रही हैं। यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं। ये अपने थे कंफर्मेशंस के प्राइस ने वापस से अपने चौक मॉडल के अंदर री एंट्री ली और यहाँ से हमने आप लोगों ने एंड सेम जगह से हम लोगों ने अपना trade execute. So I hope कि क्लियर हुआ होगा। और ये चीज़ सिर्फ कोटक के लिए नहीं है, आप किसी भी स्टॉक को पढ़ने जाओ, किसी भी स्टॉक को समझने जाओ, ये सारी चीज़ें आपकी बहुत हेल्प करेंगी। किसी भी स्टॉक में आप लगा दो। थैंक्स। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो इसको लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर सकते हो। काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी होती है कि जो टेलीग्राम पर हम मॉर्निंग में अपडेट करते हैं, स्टॉक्स, उनके लेवल्स, और कई बार ऐसा होता है कि यूट्यूब पर हम उतना एक्टिव नहीं रहते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें हम टेलीग्राम के थ्रू पब्लिश करते हैं। सो थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं अपना सेकंड पार्ट।
हेलो।
जी सचिन साहब बोलिए।
आवाज आ रहा है सर?
हाँ हाँ क्लियर है, क्लियर है।
सॉरी टू आपकी तबीयत ठीक नहीं और टाइम भी ज्यादा नहीं लूंगा। हाँ, तो लास्ट वीक में मैंने एट ट्रेड किए थे जिसमें से मेरा एक एसएल गया था।
एट, आठ ट्रेड।
हाँ, आठ ट्रेड में एक एसएल गया था।
ओके। अच्छा।
और जो एसएल गया था आई थिंक वो भी मुझे नहीं लग रहा है कि एग्जीक्यूशन में कोई गलत था, बट आप फिर भी चेक कर सकते हो।
हाँ हाँ। बताइए बताइए कौन सा था?
कंटेनर क्रॉप, तो मैं इसका डेली टाइम फ्रेम का लेवल बताऊँ आपको सर?
हम्म, हाँ लेवल बोलिए। सही है।
डेली टाइम फ्रेम पे निकाला था। जो अपना जो एक मैं सॉरी मैं बोलना चाहता हूँ सर, मैं बस एक ही डेली टाइम फ्रेम का एक ही इंफॉर्मेशन अभी फॉलो कर रहा हूँ।
सही है, बिल्कुल सही है। हम्म,
जो अपन ने हायर हाई जो ब्रेक होने के बाद अपन जो प्रीवियस कैंडल को मार्क करते बस वही कैंडल को फॉलो कर रहा हूँ, मतलब वही इंफॉर्मेशन को फॉलो कर रहा हूँ।
ओके।
ओके, सो ये ट्रेड मैंने फोर्थ अगस्त को लिया था।
फोर्थ अगस्त, ठीक है।
यस, फोर्थ अगस्त को लिया था और इसका मेरा एग्जीक्यूशन क्यों किया था मैंने, क्योंकि इसमें थ्रो कैंडल क्रिएट हुआ था जो जिसने मेरे अ, हाँ, थ्रो कैंडल क्रिएट हुआ था जो मेरे लेवल को ब्रेक कर रहा था।
ओके, डेली टाइम फ्रेम पे।
No, not a daily time frame, five minute पे एंट्री के लिए बोल रहा हूँ। फोर्थ अगस्त पे देखिए वो जो फिफ्थ नंबर का, फिफ्थ या सिक्स नंबर का जो कैंडल होगा, जो थ्रो कैंडल, या यस, इसके बेसिस पे जब ये अ, मेरे लेवल को ब्रेक किया नीचे, मेरा सेलिंग का ही व्यू था क्योंकि सपोर्ट सपोर्ट पे था तो मुझे सेल ही करना था, तो मैंने इसके ऊपर एग्जीक्यूशन किया था।
हम्म। अच्छा। ओके।
सो आपको क्या लग रहा है, मतलब ट्रेड एग्जीक्यूशन राइट था या फिर मतलब कहाँ पे दिक्कत हुई होगी वो?
नहीं, कंफर्मेशन सही नहीं है। थ्रो कैंडल का यूज डेली टाइम फ्रेम पर ही होगा।
ओके।
हम्म, लोअर टाइम फ्रेम पर नहीं।
ओके।
हम्म,
ओके, मतलब मैंने रॉन्ग इंफॉर्मेशन को फाइव मिनट पे चेक किया।
एग्जैक्ट। बाकी और कितने ट्रेड्स थे जो कि आपने इस सिस्टम के अकॉर्डिंग लिए, या सिर्फ यही लिया था?
नहीं नहीं, ये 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 सिंगल सिंगल ट्रेड था ये बस।
अच्छा, तब ठीक है, तब ठीक है। अदरवाइज अगर आपने हम्म।
बाकी सब मैंने सब बाकी सब मैंने जो अपना डबल बुलिश और डबल बेरिश वही सिस्टम मुझे बहुत अच्छा लग रहा है और मैं उसी के ऊपर एग्जीक्यूशन कर रहा हूँ और वो काफी अच्छा चल रहा है। मेरे बाकी का चीजें नहीं, मतलब फॉलो, मतलब बाकी की चीजें देख रहा हूँ बट मैं एग्जीक्यूशन इसके ऊपर कर रहा हूँ कि ये मुझे काफी कंफर्टेबल भी लग रहा है और अच्छा जा रहा है।
परफेक्ट।
ओके। और एक डाउट था मेरा सर, जो शायद में भी अ, अपने सिलेबस से थोड़ा सा हटके होगा।
बोलिए बोलिए, बताइए।
अ, आप बालकृष्ण इंडस्ट्री का चार्ट ओपन करेंगे एक बार, जो अभी लास्ट बंदे ने बोला था वीकली, उसके ऊपर मेरा जो डाउट है ना वो काफी अच्छा बैठ रहा है।
हम्म, बालकृष्ण इंडस्ट्रीज।
यस, इसका वीकली चार्ट एक बार आप ऑन कीजिए।
हम्म।
सर मेरा डाउट ये है कि कोई भी स्टॉक में अगर बुलिश कैंडल बन रहे हैं विथ हाई volume, ओके, और वो पहले ही थोड़ा सा अच्छा खासा मूव कर चुका है, तो मेरा अ, मतलब volume के लेके मेरा कंसेप्ट, अगर मैं रॉन्ग होगा तो आप मुझे करेक्ट कीजिए, कि अगर volume बढ़ रहे हैं तो वहां पे तो सप्लाई भी तो आ रहा है ना, इसलिए तो volume क्रिएट हो रहा है।
हम्म, ठीक। हम्म, ठीक है। हम्म हम्म
तो अगर कोई स्टॉक बड़ा है और ऊपर से काफी रिजेक्शन आ रहा है तो हम ये गेस कर सकते हैं कि वहां पे काफी सप्लाई एक्टिवेट हो रहा है।
हम्म, ठीक है।
तो अगर इस यहाँ पे देखेंगे तो कम से कम सभी कैंडल में अपर साइड में काफी ज्यादा वीक है, मतलब लगभग पांच कैंडल, पांच से छह कैंडल है तो पांच से छह कैंडल में लगभग चार कैंडल में वीक ज्यादा है अपर साइड में, तो काफी ज्यादा लेवल पे ऊपर से सप्लाई आ रहा है।
हम्म हम्म ठीक।
तो हमें इस पॉइंट ऑफ व्यू पे हमें इसको बाइंग प्रेफर करना, मतलब मेरा गेसिंग ऐसा लग रहा है कि मैं इसको बाइंग नहीं प्रेफर करूंगा, क्योंकि यहाँ पे काफी ज्यादा सप्लाई क्रिएट हो रहा है ऊपर से, और वो भी मतलब अच्छे लेवल पे क्रिएट हो रहा है, क्योंकि कैंडल्स के volume काफी अच्छे हैं।
हम्म
अगर कंपेयर करेंगे जो आपने फर्स्ट कैंडल मार्क है उसका volume इतना है, बट उसके प्रीवियस वाले कैंडल का volume काफी कम है, पर एज कंपेयर वो कैंडल काफी अच्छा बना है, मतलब बुलिश कैंडल बना है।
हम्म हम्म हम्म
पर नेक्स्ट में इतना ज्यादा volume है पर काफी ज्यादा लेवल पे रिजेक्शन क्रिएट हुआ है।
हम्म
उसके बाद आगे का सेकंड लास्ट कैंडल देखेंगे तो वहां पे भी volume अच्छा है, वहां पे भी काफी अच्छे लेवल पे रिजेक्शन क्रिएट होता है।
हम्म।
तो मुझे मुझे ऐसा अंदर से क्यों फील आ रहा है कि इसमें हमें शॉर्ट ही देखना चाहिए इस पॉइंट ऑफ एक्शन से। क्या मैं अ, सही जा रहा हूँ या फिर गलत जा रहा हूँ?
ये वाली जिस तरह से इंटरप्रेट कर रहा है बिल्कुल सही है।
ओके।
ये वाली जो कैंडल कैंडल है नाइनटीन ऑफ जून की कैंडल, वीकली टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग इस कैंडल का हाई ये काफ़ी अच्छा रेजिस्टेंस बन रहा है और लो बन रहा है सपोर्ट।
हम्म
ऐसा क्यों?
हम्म
क्योंकि इस कैंडल के अंदर बहुत सारी कैंडल्स फॉर्म हुई है, छोटी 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 छोटी, और जो एक सिग्निफिकेंट चीज़ें हुई है वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट ही हुए इसमें।
हम्म
तो ये जो पूरा एक जोन बन रहा है ना, ये एक बहुत बहुत स्ट्रांग आपका एक एरिया है।
हम्म
चांस अगर मिलता है ब्रेक इन या ब्रेकआउट, दो तरह के ट्रेड्स होंगे। पॉइंट ऑफ एक्शन अगर आप देखोगे ऐसे हाई टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग तो दो ही बन रहे हैं, एक लो और ये एक हाई। या तो यहाँ से बाई या तो फिर यहाँ से शॉर्ट सेलिंग, या तो यहाँ से बाई या तो फिर यहाँ से शॉर्ट सेलिंग।
हम्म। Okay okay, got it sir.
अगर आपका व्यू बाई का है, अगर व्यू बाई का है तो हमेशा आप क्या करोगे ना, यहाँ से बाई के लिए जाओगे ब्रेकआउट में, या तो फिर यहाँ से ब्रेक इन में बाई करोगे। शॉर्ट सेलिंग करना ही मत।
ओके सर, अ, और एक मैं चीज अ, अ, मतलब अ, मतलब मेरे दिमाग में आया था, म- जो मैं सोच रहा था, अगर कोई स्टॉक एक्युमुलेशन कर रहा है, एक्युमुलेशन मतलब बॉटम साइड पे एक्युमुलेशन कर रहा है और उसे ऊपर जाना है, तो एक्युमुलेशन के बाद हाई volume को हम कंसीडर कर सकते हैं बाइंग कैंडल में।
हम्म, बताइए। हम्म हम्म हम्म
बट अगर वो किसी सपोर्ट लेवल पे पहुंच चुका है, मतलब वो किसी सपोर्ट लेवल पे पहुंच चुका है और वहां पे वो बाइंग के हाई volume क्रिएट कर रहा है, तो वहां पे मतलब रेजिस्टेंस मतलब सप्लाई हिट हो रहा है काफी ज्यादा लेवल पे, इसीलिए वहां पे volume जनरेट हो रहा है।
हाँ हाँ। हम्म हम्म ठीक है,
Am I right sir?
सही है, सही है,
Okay okay cool sir, यही मेरा एक कंफ्यूजन था जो मेरा मतलब volume को लेकर एनालिसिस में थोड़ा सा मुझे डाउटफुल लग रहा था, बट ठीक है आपके कंफर्मेशन से।
बिल्कुल सही है। और यहाँ पर जो लेवल जहाँ से प्राइस बार बार आपका रिजेक्ट हो रहा है और जिस जगह पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं,
हम्म हम्म।
वही एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस एरिया होगा। प्राइस जब तक उसको ब्रेक नहीं करेगा तब तक वो वीक ही रहेगा। हमेशा हम हाँ
डेफिनेटली, क्योंकि वहां पे volume volume काफी ज्यादा जनरेट हो रहा है, मतलब volume मतलब भले वो बुलिश कैंडल हो बट वहां पे सेलर भी है उतने लेवल पे, तो सप्लाई वहां पे आ रहा है, मतलब काफी ज्यादा लेवल पे सप्लाई आ रहा है।
हाँ एग्जैक्ट हाँ हाँ इस तरह से।
या या
तो जब तक प्राइस आपको उस लेवल को पहले ही ट्रेड मत करिए, उसको ब्रेक होने दो, क्योंकि जब तक वो ब्रेक नहीं होगा वो होगा वीक ही, और वीक स्टॉक को हम लोग बाई नहीं करेंगे।
हम्म हम्म या
उसमें हमेशा आपको शॉर्ट सेलिंग करनी हो, जैसे ही आपका वो एरिया आपका जो भी जहां पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं उसके ऊपर जैसे ही मार्केट निकलेगी आप बाई करोगे।
yes yes definitely sir. हम्म हम्म या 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 right sir. Yes yes sir, मुझे अ, स- समझ में आ गया एक्चुअली क्या है।
हम्म, हम्म,
और थैंकफुल टू यू कि काफी चीजें मतलब सेटल्ड हो गई है माइंडसेट के पॉइंट ऑफ व्यू से। अभी मैं काफी ज्यादा रिस्क पे काम नहीं कर रहा हूँ, ट्रेड ज्यादा एग्जीक्यूट कर रहा हूँ लेकिन काफी छोटे लेवल पे एग्जीक्यूट कर रहा हूँ।
हम्म, हम्म,
सो एक बार धीरे धीरे कॉन्फिडेंस गेन आएगा फिर देन कैपिटल कैपिटल तो अवेलेबल है बट अभी इंक्रीज नहीं कर रहा हूँ, मतलब अकाउंट में था काफी अच्छा कैपिटल पर वो सब <laughs> मैंने विड्रॉल कर दिया और बस फिफ्टी थाउजेंड वहां पे रखा है ताकि बस ये टेस्टिंग पॉइंट ऑफ व्यू से उसको एक बार कॉन्फिडेंस गेन कर सकूं।
नहीं हाँ अब मत डालिएगा उसमें, कोई भी पैसा मत डालिएगा अकाउंट में।
यस यस सर, या इसको अलग अकाउंट में ही प्रैक्टिस कर रहा हूँ मैं।
हाँ, आपने अलग में या फिर सेम अकाउंट की बात नहीं है, अपनी जेब से पैसा मत लगाइएगा। और
Yes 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 okay.
अभी जितने से बिजनेस स्टार्ट किया पचास हजार से, उसी को ही इंक्रीज करना है,
हम्म हम्म या या या
है ना। आपके लिए पचास हजार मतलब हो सकता है कम हो, लेकिन पचास हजार इज इनफ।
हाँ बराबर है वो अगर
पचास हजार भी जरूरत नहीं है, दस हजार भी अगर अकाउंट में है ना, तो आपका काम बस इतना ही है कि उस दस हजार को किस तरह से पचास हजार किया जाए। बेशक टाइम लगेगा इसमें, हो सकता है एक साल का टाइम लग जाए शुरुआत में, अगर एक सही वे में पूरे प्रैक्टिस एक,
हम्म हाँ, मैं अच्छा नहीं, अच्छा पेशेंस है मेरे में, मैं काफ़ी टाइम तक उसको ये चीज़ को कैरी कर सकता हूँ मतलब अ, माइंडसेट के पॉइंट ऑफ व्यू से।
हाँ, तो तो ये फिर आपका प्लस पॉइंट है।
Yes sir.
पचास हजार को एक भी अपनी जेब से मत डालना, उस पचास को साठ करने में टाइम लगेगा, साठ को सत्तर या अस्सी करने में हो सकता है टाइम लगे, अस्सी को हो सकता है एक लाख करने में टाइम लग जाए, लेकिन एक को डेढ़ होने में टाइम नहीं लगेगा।
और अ, हम्म, या यस। और एक चीज़ मैं आपको बोलना चाहता हूँ, स्पेशली फॉर थैंकफुल मैं आपका कोर्स ज्वाइन किया। जितना कॉन्फिडेंस मैं ट्रेड एग्जीक्यूशन से नहीं कर पाता हूँ ना, उतना आपके साथ पाँच से दस मिनट के कम्युनिकेशन में मेरा कॉन्फिडेंस गेन हो जाता है।
हम्म
I don't know why, क्योंकि मे बी मुझे रिलाई के लिए कोई तो चाहिए या फिर मैं किसी पे ऊपर ट्रस्ट कर सकूँ, उसकी वजह से मेरा कॉन्फिडेंस गेन होता है।
हम्म।
बट थैंकफुल कि अ, मैं मतलब सही जगह पहुंचा।
Thank you, thank you Sachin ji. अच्छा, आप बढ़िया करो, आप अच्छा करो, उसके ऊपर कुछ डाउट मत रखिए, ठीक कर रहे हो आप।
Okay cool sir.
और बहुत एक चीज जो ये होती है कि बहुत ज्यादा टेक्निकल टर्म्स में मत फंसना।
या या thank you sir. हम्म, वो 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 एक्चुअली मेरा ड्रॉबैक ही है कि क्योंकि काफी अभी मैं रिसेंटली रात को कम से कम अगर मेरा नौ बजे घर पे पहुंचता हूँ तो मैं बारह एक बजे तक यही चीजें देखते रहता हूँ कि कि क्या चीजें और क्या नहीं, मतलब नहीं नहीं पर कैसे खुद को डेवलप किया जा जा सके इस चीज में।
एक जो अ- हम्म, हम्म, हाँ, हाँ,
तो शायद क्या हो जाता है कि वो पहले से आदत लग चुकी है किसी चीज को लर्निंग करने की या फिर ज्यादा उसकी वजह से वो ओवर एनालिसिस या ओवर लर्निंग हो जाता है।
ठीक है आप। हम्म, हम्म,
बट मैं स्टिक हूँ, मतलब आपने जो सिखाया है उसके ऊपर मैं कुछ रिसर्च नहीं कर रहा हूँ अलग से, उसको लेके स्टिक हूँ कि एग्जीक्यूशन उसी बेसिस पे करना है, डबल बुलिश या डबल बेरिश पे ही एग्जीक्यूशन करना है, डे टाइम फ्रेम पे higher higher low higher low, वही एक प्रोसेस को फॉलो करके ही काम कर रहा हूँ।
हम्म, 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 हाँ हाँ, सही, सही है।
मेरे अभी तक के बीस पच्चीस ट्रेड हुए, उसमें से चार या पांच ट्रेड मेरे लॉस गए होंगे, बट इन्हीं दो सेटअप पे मैंने काम किया, मैं दूसरा कुछ भी नहीं देखा हूँ।
हम्म, सही। अच्छा ये अच्छा, welcome welcome.
Yes sir, thank you, thank you sir.
और एक चीज़ और हम बोल रहे थे टेक्निकल, अभी जो बात आपने ब- बोली ना, ओवर एनालिसिस या ओवर रीडिंग में फंस गए, ओवर लर्निंग, ये ब- ब- इसको हमने खुद रियलाइज़ किया, ये आगे चल करके तो उसी समय में जिस पीरियड में हम लोग ये सारा काम कर रहे हैं उस पीरियड में ही हम लोगों पर कुछ कुछ नेगेटिव असर छोड़ती है। असल में होता है क्या है ना, हम जैसे नई चीज़ जानते हैं उसी नई चीज़ को जानने के बाद पुराना जो भी हमें पता है उसके ऊपर फिर थोड़ा थोड़ा डाउट आने लगता है।
हम्म। क- करने लगते हैं और उसको ज्यादा रिलाई करने लग जाते हैं।
उसको ज़्यादा आप सोचते हैं वो नई चीज़ें वो हमें नहीं पता चली है, चलो उसको भी प्रैक्टिस में शामिल कर लेते हैं। तो पुरानी चीज़ें जिस तरह से बिखरने लगती हैं, क्योंकि पुरानी चीज़ें बिखर गई और नए को प्रैक्टिस करने में ज़्यादा टाइम नहीं दिया।
हम्म।
अब वापस से जब हम पुराने पर आते हैं तो वो भी हम देखते हैं कि कच्चा माल है अभी मेरे पास, तो अभी नए पुराने को मिला करके फिर हम लोग वहीं पर पहुंच जाते हैं जहाँ से शुरुआत की थी। फिर हमें क्या लगता है ना कि यार बताओ इतने दिन हो गए कुछ कर नहीं पाए।
और एक चीज नोटिस हुई है सर कि एक्चुअली मार्केट में कॉम्प्लिकेटेड चीजें वो ज्यादा वर्क करती ही नहीं है। मतलब जितनी चीजें सिंपल है उतना उसका इफेक्टिवनेस ज्यादा बढ़ जाता है।
नहीं करती हैं। हाँ। हाँ, ये होता है, ये है, ये चीज़ है।
मतलब
आप देखो कि कोई जो अच्छा कारीगर होगा, वो जो अच्छा काम कर रहा होगा, उसने बहुत सारी चीजें अपने एक्सपीरियंस से गेन की है, ना कि किताबों से।
हाँ, वो सबकॉन्शियसली चीजें लर्न कर रहा है, मतलब वो भले वो शब्दों में बयां नहीं कर सकता, मे बी मुझे पता है कि आप भी कुछ चीजें शब्दों में बयां नहीं कर सकते कि हाँ ये ऐसे ही क्यों लग रहा है मेरे को, बट वो आपके सबकॉन्शियस में आ चुका है कि हाँ ये ऐसे होगा, इधर से आपको अंदर से वो फीलिंग आएगी कि नहीं ये ऊपर नहीं जा सकता, ये इधर से नीचे ही जाना चाहिए।
या हाँ हाँ, एग्जैक्ट। हाँ हाँ, बस। अब यही चीज अगर हमसे कोई पूछता है ना कि कैसे लगा आपको ये नीचे चला जाएगा, हम कई बार होता है कि हम समझा ही नहीं पाते क्यों नीचे चला जाएगा, क्योंकि जो भी चीजें हमने उसको बताई हैं, टेक्निकल बताया, तो हम देख रहे हैं वहां पर तो कुछ टेक्निकल चीज भी नहीं है, लोअर टाइम फ्रेम पर भी एंट्री की कंफर्मेशन नहीं, फिर भी हमें लग रहा है ये नीचे चला जाएगा, क्यों चला जाएगा?
तो वो वो सबकॉन्शियस। यस यस।
तो कई बार इस वाई का जवाब मेरे पास होता ही नहीं है।
हम्म, नहीं नहीं, मुझे मुझे भी वो फील हुआ कि हाँ, पर ये चीजें मुझे लग रहा है कि मैं भी एक्सपीरियंस से गेन कर पाऊंगा। अ, जैसे जैसे मैं सही सिस्टम पे continuously without doubtful continue practice करता रहूंगा तो शायद वो सबकॉन्शियसली मेरे माइंड में भी वो चीजें एब्जॉर्ब होने लग जाएगी कि हाँ इधर से ऐसा हो सकता है, उधर से वैसा हो सकता है।
हम्म, एक हाँ हाँ। So moral of the story, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके नए नए ट्रेड्स को एग्जीक्यूट करो, क्योंकि हर ट्रेड पुराने ट्रेड से अलग होता है। कोई भी एक ट्रेड दूसरे ट्रेड से मिला नहीं होगा, हर ट्रेड नया ट्रेड होगा। तो उन ट्रेड से एक्सपीरियंस करके अपने ट्रेडिंग्स को बेहतर करो, ना कि नए नए टर्म्स में फंसकर। Supply, demand, support, resistance, accumulation, distribution, पढ़ने में, सोचने में, समझने में सारी चीज़ें अच्छी लगती हैं, बट उतना ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेट ये हमारी ट्रेडिंग को बना देती हैं आगे चल के,
हम्म yes yes.
है ना? ये सब बड़े फैंसी वर्ड हैं, लेकिन एक्चुअली मार्केट में जब जाओगे ना तो आपको कोई काम करता हुआ नहीं दिखाई पड़ेगा। सिर्फ वही चीज़ें काम करेंगे जो आपने अपने एक्सपीरियंस से निकाली और उसके शब्द नहीं होते।
Yes sir, definitely sir.
चलिए ओके, बाय द वे बहुत अच्छा आप कर रहे हो आप Sachin ji.
Thank thank you, thank you sir. Yeah.
Okay Akshay, मैं कन्वर्ट कीजिए,
Yes sir. Sir total five trades लिए थे।
बोलिए Akshay.
फाइव फाइव ट्रेड्स एग्जीक्यूट किए, उसमें से एक एसएल गया।
Akshay total five, stop loss से एक। अ, ये एसएल कौन सा स्टॉक है?
Sir Bajaj Finserv.
कब किया था इसको?
सर इसे किया था अ, सर थर्ड थर्ड ऑफ अगस्त को किया था।
क्या था डेली टाइम फ्रेम का लेवल क्या था आपका?
सर डेली टाइम फ्रेम का level sir one four eight six one four one four nine three point six five
फोर्थ अगस्त। हाँ, दूसरा क्या था?
one five double two point nine zero.
चार अगस्त का ट्रेड आपने यहाँ से किया था, तो इसमें एसएल कैसे गया चार अगस्त को?
थर्ड थर्ड ऑफ अगस्त को गया सर ऐसे।
नहीं, थर्ड को गया तो अच्छा गया था, सही गया था।
सर अ, जो अ, मतलब ओपन हुआ था वो सर नीचे हुआ था, लो के भी नीचे हुआ था प्रीवियस डे के।
हम्म।
और अ, जो मैंने मतलब शॉर्ट मैंने शॉर्ट ही व्यू रखा था और जो मैंने एग्जीक्यूट किया था शॉर्टिंग वो वन फाइव जीरो सिक्स पे किया था। और जो मेरा एसएल था वो था one five fifteen fifteen dot two five.
हम समझे नहीं
और
अक्षय जी, डेली टाइम फ्रेम का लेवल आपका वन फोर नाइन थ्री था ना?
नहीं सर, अ, सर वो एक मिनट सर, वो जो लेवल है ना वो आप अ, मैंने शायद गलत बता दिया, वो थर्ड थर्ड ऑफ अगस्त का ही था। जो डेली टाइम फ्रेम का लेवल था वो वन फाइव टू फोर एक तो, और एक है one five to seven.
Okay ठीक है,
सेकेंड ऑफ अगस्त की मार्किंग है ये सर। और मैंने थर्ड को एग्जीक्यूट किया, जो जो कि एग्जीक्यूट किया था सर, मतलब मैंने शॉर्टिंग की थी जो इनसाइड इनसाइड
गलत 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 गलत।
यस सर.
अब ये हमें बताइए डेली टाइम, ये तो सारी चीज़ें डेली टाइम फ्रेम का लेवल बताइए क्यों आपने निकाला ये? आपने सब में क्या गलतियाँ नहीं की?
Sir lower low बन रहा था।
नहीं तो ये क्यों निकाला, क्या ज़रूरत क्या है निकालने की इसकी?
हम्म।
लोअर लो से आ, आपने चलिए निकाल लिया, लेकिन रीज़न क्या है इसको निकालने का?
अ, सर volume भी इंक्रीज था सेकंड फर्स्ट और सेकंड।
नहीं, नि, नि, क्यों निकाला ये जो आप बोल रहे हो ये रीज़न है, जिस तरह से आपने निकाला वो सब टेक्निक्स हैं, इनके पीछे का पर्पस क्या है निकालने का?
हम्म। सर अगर आप देखेंगे, हाँ सर मैं पर्पस भी बताता हूँ। ट्वेंटी एट्थ ऑफ जुलाई का एक रिजेक्शन है जो कि है वन फाइव सिक्स नाइन के लेवल से, उसको ब्रेक कर दिया था सेकंड सेकंड ऑफ अगस्त ने।
ठीक है, कोई भी डेली टाइम फ्रेम का लेवल हम लोग निकालते हैं तो उसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ एक्शन।
जी सर जी।
पॉइंट ऑफ एक्शन का मतलब कि वो एरिया जहां से हमें अपने एग्जीक्यूशंस करने होते हैं। अब अगर डेली टाइम फ्रेम का एरिया आपका पॉइंट ऑफ एक्शन बन रहा है पंद्रह सौ चौबीस, तो आप एग्जीक्यूशंस यहाँ पर कैसे कर सकते हो?
जी। हम्म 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 हम्म
कोई भी अगर एग्जीक्यूशंस करें तो वो यहीं पर करनी, क्योंकि इन दो लाइंस को निकाला ही हमने इसलिए है। अब डेली टाइम फ्रेम पर आप सारी रीडिंग्स करो, सब कुछ करो, और प्राइस आपने निकाल लिया ये वाला और ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हो यहाँ पर, तो इन सारी लाइंस को निकालने का पर्पस ही क्या रहा, क्यों ही निकाल लिया हमने इसको?
हम्म हम्म, हम्म।
अब कोई भी नहीं,
मतलब सर वो बनता ही नहीं था।
हम्म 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 हम्म
अगर स्टॉक हमारे पॉइंट ऑफ एक्शन को टच नहीं कर रहा है या हमारे पॉइंट ऑफ एक्शन पर फॉर्मेशन फॉर्म नहीं हो रही तो ट्रेड एग्जीक्यूट होगा ही नहीं। क्यों ही होगा?
हम्म, हम्म, जी जी सर।
क्योंकि स्टॉप लॉस जो भी आएगा हमारा वो इस लाइन के ऊपर ही एक प्रोटेक्टेड स्टॉप लॉस आएगा, आएगा। या तो यहाँ पर अगर हमें शॉर्ट सेलिंग करनी है तो हम इसीलिए तो बोलते हैं ना कि पॉइंट ऑफ एक्शन के पास शॉर्ट करो, क्योंकि जो एक अच्छा स्टॉप लॉस है वो आपके पॉइंट ऑफ एक्शन के ऊपर ही आएगा हमेशा।
हम्म हम्म हम्म,
और जब इस जगह से आप शॉर्ट, हाँ, जब आप इस जगह से शॉर्ट सेलिंग करोगे तो लाइन के जस्ट ऊपर आप अपना स्टॉप लॉस रख दोगे, और इसके नीचे अगर आप अपना स्टॉप लॉस लगाओगे तो वो प्रोटेक्टेड नहीं रहेगा।
जी सर, और वो फिर ब- बड़ा हो जाता। हम्म हम्म
और अगर आप ट्रेड यहाँ पर एग्जीक्यूट कर रहे हो तो ठीक है, यहाँ पर एग्जीक्यूशन करना गलत बात नहीं है, लेकिन स्टॉप लॉस फिर यहाँ पर आपको रखना पड़ेगा।
जी सर। हम्म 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 हम्म।
तो ये जो पॉइंट ऑफ एक्शन होता है, जो लाइन है डेली टाइम फ्रेम पर आप पहले से निकालते हो, इसका यूज हम लोग करते हैं अपनी एंट्रीज को, एंट्रीज में और स्टॉप लॉस लगाने के लिए। और आपने अपने पॉइंट ऑफ एक्शन यहाँ निकाले और एंट्री यहाँ ले और स्टॉप लॉस यहाँ लगा रहे हो, तो फिर ये लाइन फिर तो बेकार है। इससे अच्छा इनको डिलीट ही कर दो, सिर्फ कोई भी स्टॉक ओपन करो लोअर टाइम फ्रेम पर, जहां मर्जी वहां पर एंट्री ले लो। हम क्लियर कर पा रहे हैं ना?
जी सर, जी सर, समझा समझा मैं।
अगर ये पांच ट्रेड आपने एग्जीक्यूट किया, पांच में से एक स्टॉप लॉस का रीजन तो चलिए हमको मिल गया, बचते हैं चार स्टॉक्स। अगर इन चार स्टॉक्स को भी आपने सेम मेथड से ट्रेड किया तो यानी कि चार के चारों में गलत स्टॉक्स हैं, गलत ट्रेड है,
नहीं सर, वो पॉइंट ऑफ एक्शन से ही किए हैं।
तब फिर ठीक है।
ये इनसाइड कैंडल थी और इस वजह से इसे एग्जीक्यूट किया था।
अच्छा अच्छा, तो टेक्निकली ये ट्रेड आपका गलत है।
हम्म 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 यस सर।
चलिए कोई बात नहीं, सब सही हो जाएगा धीरे धीरे। लास्ट वीक भी आपने पांच किए थे जिसमें से दो स्टॉप लॉस गए थे, इस वीक आपने पांच किया है, एक एसएल किया है। बहुत सही कर रहे हो आप अक्षय।
सर मैं आपको भेज नहीं पाता हूँ इन बिटवीन, क्योंकि सर मेरा ऑफिस भी रहता है।
हम्म हम्म।
अ, इस इस वजह से मैं भेज नहीं पाता हूँ। और अगर मुझे कहीं भी डाउट होता है तो मैंने अ, वही सोचा था मतलब कि आप मैं आपको मतलब पूछ लूँगा।
तो आप पूछ लीजिए, बाकी मार्केट आवर्स में भी आप सेंड कर सकते हो स्टॉक्स।
जी जी सर।
हाँ
अ, जैसे ही मुझे इन बिटवीन अगर टाइम मिलेगा तो मैं आपको मार्केट आवर्स में ही एग्जीक्यूट करने से पहले पूछ लूँगा, अगर कुछ ऐसा लगेगा तो, और वरना जब भी एग्जीक्यूट करूँगा मेरे लेवल्स आपको सेंड कर दूंगा।
हाँ हाँ, घनश्याम माइक म्यूट कीजिए अपने।
सर वो बीच में रह गया तीन स्टॉक का बात करना।
हाँ हाँ ठीक है।
सर वो एक्चुअली मैं बालकृष्ण में सर ट्रेड लिया था, मेरा उसमें एसएल गया।
हम्म हम्म।
तो सर मुझे ऐसा लगता है शायद न्यूज थी ना उस वजह से, क्योंकि ना मेरा टारगेट ना ऑलमोस्ट हो गया था।
अच्छा।
तो शायद मुझे ऐसा लगता है या मैंने एसएल बड़ा रख दिया उस वजह से, या एक्चुअली अगर न्यूज वगैरह हो गई ऐसे तो उस दिन ट्रेड ही नहीं करना चाहिए, वो ऐसा एक डाउट था।
हम्म हम्म।
कह सकते हैं।
एक बार देख लीजिएगा सर, वो एक बारी तो।
बालकृष्णा तो देखा भी हमने, बालकृष्णा देख लिया। जो चीज़ आप बोल रहे हो ना लास्ट वीक लास्ट ट्रेड में भी हो चुकी है, उसमें स्टॉप लॉस चला गया था, उस दिन रिजल्ट आने वाला था उसका। हम्म, जब हम्म
ठीक है सर, और एक था। हाँ, क्या बोल रहे थे सर आप?
कौन सा?
एसबीआई बैंक।
एसबीआई में क्या था?
एसबीआई में भी सर मतलब सेम सीन हुआ बालकृष्ण में जैसा हुआ ना सर कि ऑलमोस्ट टारगेट के पास आ गया मेरा, पर बारह बजे के बाद पूरा गिरने लग गया मार्केट।
हम्म
तो वही शायद मुझे ऐसा लग रहा है कि न्यूज वगैरह होगी तो उस वजह से। आप एक बार देख लीजिएगा सर, टाइम फ्रेम बताता हूँ मैं।
वो आया था, इन लोगों का रिजल्ट था उस।
रिजल्ट था तो मतलब ऐसा रिजल्ट वगैरह होगा तो उस दिन अवॉइड करना चाहिए सर ट्रेड।
कर सकते हैं उसको, अवॉइड करते हैं। रिजल्ट के आ जा, हाँ,
ठीक, क्योंकि सर ये भी ना। हाँ हाँ, आप बताइए सर।
रिजल्ट्स के आ जाने के बाद उस स्टॉक्स वॉच लिस्ट में ऐड करके ट्रेड करोगे तो ठीक रहेगा।
अच्छा, मतलब रिजल्ट्स के दिन।
जिस दिन रिजल्ट होता है, जिस दिन कोई न्यूज़ आती है, उस दिन उसको अवॉइड करते हैं।
ओ, ओके सर, समझ गया।
जनरली रूल्स यही हैं, लेकिन अभी आप देखोगे तो कुछ ट्रेड आपको दिख जाएंगे मेरे ऐसे कि जिसमें रिजल्ट होता है फिर भी ट्रेड करते हैं, हालांकि कम होते हैं लेकिन होते हैं। रिजल्ट आएगा और हम ट्रेड करते हुए दिख जाएं, लेकिन फिर चांसेस रहते हैं कि एसएल भी जा सकता है, या जिस दिन टारगेट मिला तो फिर बड़ा टारगेट भी मिल जाता है, लेकिन फ्लक्चुएशंस ज़्यादा होते हैं, मार्केट आपको वोलेटाइल दिखेगी।
यही क्योंकि सर मेरे को ऐसा लग रहा था कि मैंने शायद एसएल बड़ा रख दिया, क्योंकि दोनों स्टॉक सर बालकृष्णा और एसबीआई सेम डे सेम दिन में मैंने ट्रेड किया था। ये दोनों मेरे ऑलमोस्ट टारगेट के पास आके पूरा गिर गए नीचे।
हम्म, ओके, बाकी सबको देखिएगा, और बाकी अगर ज़रूरत पड़ती है तो फिर उसको मार्केट आवर्स में सेंड कीजिएगा चार्ट्स। अमोल साहब माइक अनम्यूट कीजिए।
Yes sir.
अमोल बोलिए।
Last week sir total चार ट्रेड किए थे, उसमें से एक में एसएल हिट हुआ है, दो में टारगेट है और एक में साइड एसएल जो इन्फी था, इन्फी में गया हुआ है, जो सबका ग्रुप में जो डाला था तो उसमें गया है।
हम्म, टोटल चार हो गए। अच्छा, इन्फी, हाँ इन्फी में स्टॉप लॉस गया था तो हम नहीं डाला था ग्रुप में शायद।
यस सर।
कब किया था इन्फी?
एक सेकंड मैं बताता हूँ।
इन्फी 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 इन्फी
इन्फी किया था सर। हाँ, राइट राइट।
एक अगस्त को पूरा ड्रामेबाजी हुई थी उस दिन।
यस।
अच्छा खासा स्टॉक ऊपर जाते जाते नीचे गिरा है और नीचे गिरते फिर ऊपर चला गया।
हाँ, ऐसे लेके गया हुआ है।
हाँ, जाने दीजिए, ये तो मेरे अकॉर्डिंग तो अब जेन्युइन स्टॉप लॉस था। बाकी कुछ चीज़ें हैं कि जैसे इन्फी जो इस दिन गिरा है ना, उस समय हमने क्या किया था, सेक्टर को देख रहे थे। आप देखोगे एक तारीख को सेक्टर क्या कर रहा है, यहाँ पर देखिए सेक्टर पूरा बुलिश था।
यस।
क्योंकि सेक्टर बुलिश था इस वजह से हमने क्या देखा कि 915 के ऊपर इसके अंदर भी मूवमेंट्स हो रहे हैं और 915 के ऊपर एक अच्छा खासा मूव यहाँ पर भी दिख रहा है। तो यहाँ देखिए आईटी जबकि 915 के अंदर नहीं है, ये बाहर से ही ऊपर की तरफ चला गया।
एक अगस्त को, बट इसने स्टॉप लॉस ले लिया।
यस.
अब आप बोल सकते हो, मतलब अगर हम इसको जस्टिफाई करना चाहें कि नहीं हमने तो बड़ा अच्छा किया था, चला ही गया, लेकिन ये सही बात नहीं है, ये अच्छा नहीं होगा। हालांकि हम ट्रैप हुए इसमें, मेरा स्टॉप लॉस लिया इसने, लेकिन ये मेरी मिस्टेक है। हमने सेक्टर को देख करके अपने स्टॉक्स को उसके साथ ट्रेड करना चाहा, समझ रहे हैं ना, ये था, बाकी और कुछ नहीं।
Yes yes sir.
तो सिर्फ इसी में आपका इन्फी में स्टॉप लॉस गया।
Yes, Infy में गया हुआ है, बाकी में दो में तो टारगेट है और एक में वन इज टू वन आया हुआ है।
ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो जो साइडवे हुआ था, हाँ कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं।
यस।
अच्छा करो अमोल साहब आप भी।
Yes sir, yes.
हम्म, उस दिन सेक्टर ने ट्रैप किया बस, और कुछ नहीं। प्रकाश, प्रकाश जी माइक कम कीजिए अपनी।
Good evening sir.
Good evening. क्या रहा लास्ट वीक का?
ट्रेड मैंने चार किए थे सर, एक एसएल हुआ है, तीन में टारगेट हिट हो गया है।
प्रकाश जी का टोटल चार ट्रेड हैं, जिसमें से एसएल दिया है एक।
चार ट्रेड, एक
ठीक है, कौन सा था?
एक्सिस बैंक का था, लेकिन मैंने इसमें क्या है कि नई मेथड मैंने अप्लाई किया था, इसीलिए जो गया तभी मैं एक्सपेरिमेंट एक किया था उसमें, वो कोई आपकी गलती नहीं है वैसे भी, लेकिन मैंने एक्सपेरिमेंट की वजह से वो ऐसा गया है।
ओहो, हम्म
वो छोटा सा एक्स, तारीख था दो nine forty two point fifty पे बाई किया था मैंने दो तारीख को।
हम्म फिफ्टी
हाँ, nine four two point fifty.
या फिर आपने बाई किया था?
हाँ, यहाँ बाई किया, नया एक्सपेरिमेंट किया था, वो बोल रहा हूँ मैं।
जी।
नीचे कैंडल फॉर्मेट हुई थी, तुरंत मैंने स्टॉप से ज्यादा नहीं रुका था, दो रुपए में निकल गया था मैं।
हम्म नहीं, ये हम्म
और हैमर बनी ना, उसी को आधार से मैंने लिया था,
कोई बात नहीं, को, ये वही चीज़ है,
क्योंकि वहां से मार्केट टर्न हो रहा था।
टर्न चाहे जितना हो जाए, अगर चल गया स्टॉक ना आपका तो आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि ये और चलेगा। अब एक्सिस देखिए ना, मॉर्निंग में ही ये गिर गया इतना, आपके लेवल तक आते थे कितना गिर गया, ट्रेड ही नहीं करेंगे उसको।
हाँ, फिर मैंने सब वो वॉच किया, सब देखा, मैं रीड किया सब।
हम्म हाँ, एक्सिस सिर्फ एक एक्सिस में गया। तो आपके जो चार ट्रेड आपने किए हैं जिसमें से एक एसएल गया और एक्सेल वाला स्टॉक है एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक में जेन्युइन स्टॉप लॉस नहीं है, तो इस तरह का कोई भी अगर ट्रेड आप एग्जीक्यूट करोगे तो चांसेस रहेंगे कि उस स्टॉक में आपका फिर स्टॉप लॉस चला जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरह के स्टॉक्स को अवॉइड कीजिए। अब मेरा प-, जो एरिया है ट्रेड करने का, ये लीजिए, ये वाला पॉइंट है। अब मैं यहाँ से ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, पता है कि इसी जगह से करना है, लेकिन वो स्टॉक ऑलरेडी ऐसे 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 गिर के आ रहा है, है वो मेरे लेवल पर, हमें एंट्रीज के कंफर्मेशंस भी मिल रहे हैं, फिर भी ये स्टॉक ट्रेडेबल नहीं है, क्योंकि इसने अपना एक एक्सपेक्टेड मूव कर दिया। नहीं करेंगे, ट्रेड ही नहीं करेंगे इसको। तो ये सिर्फ एक्सिस नहीं, ये कोई भी स्टॉक होगा हम ट्रेड नहीं करेंगे।
हाँ, जो हाई वोलेटाइल स्टॉक्स हैं जो कि कम ही हैं, लाइक एनसीसी हो गया, एंजल ब्रोकिंग हो गया, जोमेटो जैसा स्टॉक हो गया, एलआईसी है, ये हाई वोलेटाइल स्टॉक है, ये डेढ़ दो परसेंट चल जाएंगे, इसके बाद में फिर ये तीन परसेंट चार परसेंट चल जाएंगे, तो इसको कर सकते हैं। अदरवाइज आप निफ्टी फिफ्टी में आओगे, H D F C, Axis, I C I C I, Hindustan Unilever, Reliance, Asian Paint, H D F C bank, Hindalco, Infy, H C L Tech, ये सारे स्टॉक आप देख लो, डेढ़ दो परसेंट में दम तोड़ देते हैं ये। तो बहुत कम यह है कि स्टॉक ज़्यादा चलेंगे पूरे दिन, फिर ये स्टॉप लॉस लेते हैं। बहुत से लोगों को ये सारी चीज़ें नहीं पता होती कि स्टॉक को कब ट्रेड नहीं करना है। आप ट्रेड करने जाओगे स्टॉप लॉस दे दोगे उसके अंदर, तभी तो ज़्यादातर लोगों के सेल जाते हैं। तुरंत छोड़ दो, जो स्टॉक थोड़ा सा भी कंफ्यूजन हो तुरंत छोड़ दो उसको। स्टॉक्स को ट्रेड नहीं करने का बहाना ढूंढना चाहिए। अगर स्टॉक को ट्रेड नहीं करने का बहाना आपको मिल रहा है, और सॉरी स्टॉक को ट्रेड नहीं करने का बहाना नहीं मिल रहा आपको, वो स्टॉक आप ट्रेड कर दो। अदरवाइज स्टॉक्स को जब भी एनालिसिस करो तो मन में ये रखो कि एक कोई ऐसा रीजन ढूंढो जिस वजह से वो स्टॉक ट्रेड नहीं किया जाए। अगर आपको एक भी रीजन नहीं मिल रहा है स्टॉक नहीं ट्रेड करने का, तो वो ट्रेड हो जाएगा। तो यहाँ पर तो बीसियों रीजन है ये स्टॉक नहीं ट्रेड करने का, और फिर भी हम लोग ट्रेड कर रहे हैं, असल तो जाएगा ही। अनुपम साहब माइक अनम्यूट कीजिए।
Sir good evening.
Good evening Anupam ji, बोलिए क्या रहा लास्ट?
सर छह छह ट्रेड किए, चार में प्रॉफिट है, दो एसएल है। <laughs>
कोई बात नहीं, टोटल हुए हैं आपके छः, एस एल दो दिए हैं और चार में परसेंट।
हाँ, एक एसीसी में दिया था और इन्फी में दिया था, मैंने आपको इन्फॉर्म भी किया था उसमें। <laughs> आपने बोला भी था वो गंदा लग रहा है, लेकिन फिर भी मैंने कोई नहीं।
कौन सा था स्टॉक?
इन्फी में तो इन्फी में भी- इन्फी में क्या था सर, एसीसी में गया था। एसीसी में कल गया था, हालांकि कल मैंने फ्राइडे को मैंने दो ट्रेड किए थे, एक एसीसी किया था और हिंद पेट्रो किया था। तो हिंद पेट्रो में टारगेट मिला था और एसीसी में एसएल गया था।
हम्म।
और तीन और थर्सडे को मैंने इन्फी किया था, इन्फी में एसएल गया था और एसबीआई में टारगेट मिला था।
ओके, आपने रिपीट रिपीट ट्रेड भी किया था ना?
एक बार एसीसी, हाँ रिपीट किया, हाँ रिपीट ट्रेड वही एसीसी में ही किया था। तो खाली बस मेरा एसएल जितना एसएल गया था उतना ही नहीं, उतना भी नहीं मिल पाया, फिर मैं निकल ही गया था।
हाँ हाँ
मैंने एक्चुअली मैं उसको two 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 zero two eight तक के लिए सोचा था, लेकिन नहीं किया था। आप एक बार देखेंगे सर एसीसी को।
हाँ हाँ
एसीसी को मैंने टू जीरो टू एट से शॉर्ट किया था।
टू जीरो टू एट।
हम्म,
तो ये तो अ, हमारा आप आप ही ने मार्क करवाया था ये चार्ट हमसे।
हाँ, यही। हाँ हमने ही मार्क कराया था और आप यहीं पे शॉर्ट किया था। और ये नाइन ट्वेंटी की कैंडल के ऊपर का एसएल डाला था, वो कट गया था।
हम्म। हाँ हाँ।
नाइन ट्वेंटी की कैंडल के ऊपर का, हाँ इस कैंडल के ऊपर का एसएल डाला था, ये कट गया था।
हम्म।
फिर इसके बाद मैंने इसको जो ये सर यहाँ पे ये जो आपका एक फॉर्मेशन बनाया ना सर हमारा, दस बज के पाँच मिनट।
ठीक ठीक ठीक, हम समझ गए समझ गए। नहीं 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 नहीं, ना मत आठ समझ गए, हम समझ गए, फॉर्मेशन हम समझ गए।
आप बोलूंगा नहीं सर, कुछ नाम नहीं बोलूंगा। तो उस, उसी के उसी के हाई पे फिर से शॉर्ट किया था।
हम्म हम्म
और वो था साइड टू जीरो फोर सिक्स पे।
हम्म
वहां से शॉर्ट किया था, फिर वो ड्रामे कर रहा था, मैं निकल गया था।
हम्म।
और उसी से पहले इसमें ज्यादा क्वांटिटी नहीं था मेरा, क्योंकि आपने वो ट्रेड करने की जब मैंने डाल दिया था ना टारगेट, तो उसके बाद आपने बोला था कि ये सही नहीं लग रहा है थोड़ा, तो फिर मैं फिर उसमें कुछ ज्यादा कुछ किया ही नहीं।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ।
फिर मैंने हिंद पेट्रो को ट्रेड कर दिया था।
हम्म। ओके।
कल के ही ट्रेडिंग Session पे हिंद पेट्रो, मतलब फ्राइडे को। बहुत अच्छा ट्रेड था सर वो सेल का।
हिंद पेट्रो में एग्जीक्यूशन प्राइस क्या था?
बस एक मिनट सर बताता हूँ, एक बार देख लेता हूँ मैं। हिंद पेट्रो हिंद पेट्रो सर मैंने ट्रेड किया था two six nine point seven zero से, two two six nine point seven zero से किया था।
seven zero.
ग्यारह बज के पचास मिनट के आसपास में हुआ था जब मेरा उसका एसएल पेसल कट गया था। <laughs> और इसका ये मैंने हाँ, पीछे वाले सर, पीछे के ट्रेडिंग सेशंस पे हालांकि इसने डाउन साइड का एक मोमेंटम लगाया था। और ये जो मेरा एरिया था सर, इसका वन डे का एरिया जो है वो वन डे का area two seventy one point something के ऊपर का बन के आ रहा था।
हाँ।
तो उसी उसी बेस पे जैसे ही इसने इस लो को ब्रेक किया था तो मैंने फिर इसको 274 के आसपास का आ रहा था सर। तो मैंने जब जैसे ये लो ब्रेक कर रहा था वहां पे, और फर्स्ट में फॉर्मेशंस भी बनी थी, तो उसका ब्रेकआउट के बाद में फिर मैंने उसको ट्रेड कर दिया था।
हम्म।
915 का जैसे ही लो ब्रेक होने के बाद रिटेस्ट किया था उसने, बस तभी इसको ट्रेड किया था सर।
हम्म।
और टारगेट रखा था 266.50 का।
डेलो का?
हाँ नहीं सर, 266.50 वन डे के टाइम फ्रेम में अगर आप देखेंगे।
अच्छा, ठीक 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 ठीक, समझ गया समझ
हाँ वन डे के टाइम फ्रेम वही फॉ- बस वहीं पे फिर एग्जिट कर दिया था।
क्लोजिंग पे थी। Very good.
हम्म, बस ये यही टारगेट रखा था। और इन्फी में बताऊं सर, इन्फी में मेरा एसएल गया था।
वो तो हमने ही दिया था स्टॉक।
वो भी देख। नहीं सर, वो मैं आपके प्राइवेट ग्रुप में नहीं हूँ, वो आपने एक तारीख को शायद दिया था।
पब्लिक में दिया था। हाँ, एक तारीख को असल गया था।
पब्लिक वो आपने एक एक को दिया था, मैंने एक को नहीं सर ट्रेड किया था, उसको तीन तारीख को ट्रेड किया था।
अच्छा अच्छा।
तीन को भी मेरा एंट्री गया था। आपने उस दिन मुझे बोला था कि आप होल्ड करिए अनुपम जी, लेकिन ये रेजिस्टेंस फेस करेगा।
हाँ, ब- आपने बाई किया था उस दिन?
तो वो तीन तारीख, हाँ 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 बाई किया था।
हम्म।
हालांकि वो बाई हुआ है, लेकिन मेरा स्टॉप लॉस खाने के बाद वो बॉटम से बाई हुआ है सर।
हम्म, हाँ, वो पूरा नीचे तक आ जाने के बाद वापस चला गया।
और मैंने उसको, हाँ नीचे तक, और हमें मतलब वो अपना तो नहीं पता सर कि कहाँ से बाई होगा, लेकिन वो फॉर्मेशंस के अकॉर्डिंग गया था ऊपर, तो आपने बोला था कि एक रेजिस्टेंस लेगा।
हम्म।
हालांकि फिर मेरा स्टॉप लॉस गया था तो फिर गया था। और उसी दिन मैंने एसबीआई को ट्रेड किया था तीन तारीख को। सर एक क्वेश्चन था, अभी एक कलीग्स ने पूछा था ना कि एसबीआई को मतलब उस दिन उन्होंने ट्रेड किया था बाई साइड के लिए, जिस दिन उनका स्टॉप लॉस गया था, और मतलब वो न्यूज ट्रेड करने, मतलब उनका क्या था, रिजल्ट्स डे था एसबीआई का।
हम्म। हम्म। ठीक है। हाँ। हाँ हाँ हाँ।
मुझे ये बात नहीं पता थी सर, लेकिन मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से एसबीआई को बाई होना ही नहीं था, क्योंकि अ, मैं उसको चार तारीख को देख रहा था तो मैं सिर्फ सेल के व्यू से ही देख रहा था, क्योंकि तीन तारीख को मैंने उसको जब शॉर्ट किया था सर एसबीआई को, तो सर तीन तारीख को ही उसने ऑलरेडी volume एनालिसिस के अकॉर्डिंग सर उसने ऑलरेडी डाउन साइड की तरफ उसने ब्रेकआउट्स दे रखे थे,
हम्म। हम्म।
और फॉर्मेशंस भी उसमें वैसी बन रही थी सर कि जिसमें उसको बाई तो नहीं होना चाहिए था, क्योंकि वो लो ब्रेक कर रहा था।
सही है।
तो सर उन मतलब अ, मैं ये तीन तारीख को मैंने इसको शॉर्ट किया था एसबीआई को। और सर वो बताता हूँ किस, बस ये मेरे लिए थोड़ा सा कंफ्यूजन था एसबीआई को। तीन को मैंने शॉर्ट किया था सर, बहुत डर डर के किया था। एक्चुअली मैं डर मुझे सिर्फ इस बात का लग रहा था सर, क्योंकि ये ऑलरेडी स्टॉक पिछले भी ट्रेडिंग सेशंस में दो तारीख को भी बहुत शॉर्ट हो रखा था।
चल चुका था, हाँ।
हाँ, तो तीन तारीख को मुझे थोड़ा सा इसमें शॉर्टिंग में डाउट लग रहा था, लेकिन फिर भी मैंने तीन तारीख के लो पे ब्रेक होने के बाद ही मैंने इसको सर शॉर्ट किया था। और इसका जो मेरा शॉर्टिंग का प्राइस था सर तीन तारीख का, वो मैंने इसको किया था five nine four point five nine four point five zero पे शॉर्ट किया था सर।
सही है, बिल्कुल सही है।
और सर अब आप इसमें सर एक चीज दे, देखेंगे, ये अ, मतलब स्विंग लो और स्विंग हाई स्विंग्स को ब्रेक कर रहा था और नीचे की तरफ कंटिन्यू उसने जो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट्स दिए थे, तो सर चार तारीख को भी इसको शॉर्ट ही होना था, बाई तो कैसे होगा सर?
ये आपका तीन तारीख का चार्ट।
जैसे उन्होंने सर बोला ना। हाँ सर, तो तीन तारीख में सर जो आप आपने हमें फॉर्मेशन ने हमने पढ़ाई नहीं थी, ग्रुप में भी डाला था वो, पब्लिक ग्रुप में भी है, मतलब यूट्यूब में भी वो वीडियोज है आपका, कि उसके अकॉर्डिंग भी ये शॉर्ट ही था ना सर, अगले दिन तीन तारीख चार तारीख को भी।
तीन को हाँ हम सब हाँ हाँ। हम्म, हाँ शॉर्ट है।
तो फिर सर ये बाई कैसे, मतलब समझ में नहीं आया सर, बाई कर सकते थे क्या इसमें कोई?
जी नहीं, ऐसे हम लोग देख रहे हैं डेली टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग, क्योंकि तब हमने डेली टाइम फ्रेम नहीं देखा था जब अ, क्या बोलते हैं,
अच्छा ठीक है, समझ गया सर। क्योंकि ये डेली टाइम फ्रेम पे भी इसने स्विंग्स को नीचे की तरफ ब्रेक किया था, विथ volume ब्रेक किया है।
जब डिस्कशन चल रहा था। एक दो तीन high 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 low to low के अकॉर्डिंग अगर हम जाएंगे तो लो एक ये बन रहा है और एक ये बन रहा है।
हाँ, लो और फिर ये लो बन रहा है। हाँ, जैसे ही ये ब्रेक करना था सर, इसको शॉर्ट ही होना था वहां से।
हाँ,
और वो अच्छा गिरा भी है, लेकिन वो बहुत लास्ट में गिरा है सर, इसलिए उस दिन वो ट्रेड नहीं हो पाया एसबीआई के।
और ये जो रेजिस्टेंस आपने मार्क किए हैं ट्रेड एग्जीक्यूट करने की जगह जो थी आपकी ये वाली, यहाँ पर आपने एग्जीक्यूशन इसके पास में किए हैं।
हाँ ये मैं, हाँ वो तीन तारीख की थी, हाँ। हाँ हाँ, तीन तारीख को किया था सर वो।
बस ये भी बिल्कुल सही है। प्राइस अपने सपोर्ट को लगातार तोड़ता हुआ नीचे की तरफ आ रहा है।
तोड़ता हुआ नीचे की तरफ आ रहा था सर।
इस वाले पॉइंट्स।
हालांकि सर ये एक जो आपने फॉर्मेशन हमें बताई ना वन डे में, कि अगले दिन हो सकता है कि उन्होंने इस वजह से बाई किया होगा कि अगले दिन वो फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग हम एक रिवर्सल कैंडल का वेट करते हैं।
हम्म। लोअर टाइम फ्रेम।
मतलब हम, हाँ हाँ, नहीं सर हायर टाइम फ्रेम पे,
अच्छा, ओके ओके, समझ गए समझ गए समझ गए समझ गए।
हायर टाइम फ्रेम पे। तो हाँ, लेकिन वो सर कहीं कहीं पे वो फॉर्मेशंस में हम कंटिन्यूएशन भी ट्रेड करते हैं, क्योंकि वो ऊपर से सर वो नीचे आ रहा था, तो मेरा सेलिंग का व्यू था, लेकिन डर बस वही लग रहा था सर कि इतना ज्यादा चलने के बाद ये कहाँ जाएगा पता नहीं, इसलिए मैं इसको नहीं किया था।
हम्म।
हिंद पेट्रो को ट्रेड किया था, दो एसएल गए हैं सर। वो एसएल बता दिए सर, जेन्यून थे या <laughs> कैसे थे?
वो दोनों जेन्युइन स्टॉप लॉस हैं जो अभी हम लोगों ने डिस्कस किए हैं।
हाँ ठीक है सर।
हम्म। एसबीआई का भी ट्रेड सही है, और बाकी जो आपने बताया चार तारीख को यहाँ पर सेलिंग नहीं बन रही थी, सॉरी बाइंग नहीं बन रही थी, सेलिंग की थी, तो हाँ डेली टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग जब हम देख रहे हैं तो यहाँ पर हमें सेलिंग ही दिख रही है।
ओके यही। हाँ हाँ हाँ
लोअर टाइम फ्रेम पर इन्होंने क्या किया है कि वहाँ पर जाकर के अपने एंट्री से कंफर्मेशन ले और बाई किया है उसको।
हाँ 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 वो सर, हम सर ऐसा क्या हम नहीं कर सकते ना कि जैसे अ, ब- बड़े टाइम फ्रेम पे हमारे पास बाइंग नहीं बन रही हो और लोअर टाइम फ्रेम में वो बहुत, बहुत अच्छे कंफर्मेशंस दे रहा हो बाई का, तो क्या हम रिवर्सल ट्रेड कर सकते हैं या नहीं?
हम्म। पहली चीज़ तो ये बताइए आपका व्यू क्या है।
मेरा व्यू तो, हाँ व्यू तो जैसे व्यू तो अगर हमारा सपोज करिए सर सेलिंग का है इसमें, तो बाई नहीं करेंगे क्योंकि सर इसमें, ठीक है, ओके सर।
ठीक है, नहीं करेंगे फिर, फिर बाई नहीं करेंगे। रहमान माइक म्यूट करिए।
सर वो मेरा एबीबी का ट्रेड एनालिसिस कर दीजिए।
कौन सा?
एबीबी का, एबीबी क्या था? चलो सर, वो मैंने डेली टाइम फ्रेम पे जो मेरी मार्किंग थी four five four triple five
एबीबी में क्या था? हाँ,
और फोर फाइव फोर फाइव की मार्किंग थी मेरी।
फिर से बोलिए, डेट क्या थी ट्रेड करने की?
डेट थी सर टू दो अगस्त।
दो अगस्त। हाँ बताइए, डेली टाइम फ्रेम बोलिए अपना।
डेली टाइम फ्रेम पे सर मार्किंग थी four triple five,
four
triple five और जो एक जोन बनाया था फोर फोर फाइव फोर फाइव। अब सर इसमें नाइन फिफ्टीन की कैंडल पे सर जो पैटर्न बनना चाहिए वो तो बना भी था डबल बुलिश का,
हाँ। हम्म।
बाकी सर उसका ब्रेकआउट भी हुआ volume के साथ, मगर फिर भी सर ये डाउन की तरफ आ गया और मेरा एसएल चला गया इसमें।
हम्म।
इसी सर क्या ये ट्रेड ठीक था सर?
आ, ट्रेड का ये जो लेवल आपने निकाला ये सही था, लेकिन ये बाई नहीं था।
सर ये ये कैसा आइडिया लगेगा कि ये बाइक का हाँ था, क्योंकि मैं देखिए volume के साथ ब्रेकआउट भी हो रहा है, वहाँ फिर क्या कहते हैं वो इसमें ऐसे चला गया।
रहमान, ये चीज़ हमने कितनी बार बोली है कि मॉर्निंग में जो आपने नाइन फिफ्टीन की कैंडल बोली है, नाइन फिफ्टीन की कैंडल को हम लोग किसी भी फॉर्मेशन में ऐड नहीं करते हैं। ये शायद लास्ट Session में आप ही से हमारा डिस्कशन हुआ था ना।
अच्छा मैं सर भूल गया हूँ शायद।
ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। नाइन फिफ्टीन की कैंडल को हम लोग किसी भी फॉर्मेशन में ऐड नहीं करेंगे। अनुपम से भी शायद हमारे डिस्कशन हुआ है, आपसे भी हुआ था, और शायद ये सचिन या अक्षय, सचिन साहब से या अक्षय जी से भी हमारा डिस्कशन नाइन फिफ्टीन के कैंडल को लेकर के हो चुका है, हमें बहुत अच्छे से याद है।
ठीक है सर।
दो या तीन बार हमने बताया है। मॉर्निंग की कैंडल्स हाई वोलेटाइल कैंडल्स होती हैं। इन कैंडल्स के ब्रेकआउट के बाद में मार्केट रिवर्स करती है। अगर हम किसी भी फॉर्मेशंस में मॉर्निंग में 950, 920, 925 और 930 की कैंडल को जोड़ देते हैं तो फॉर्मेशंस बहुत हद तक फेल होती हैं। हर बार नहीं होती हैं, लेकिन मैक्सिमम टाइम फेल होती हैं।
Yes sir.
और जो आपने पॉइंट निकाला है ये रेजिस्टेंस एरिया है। देखिए यहाँ से मार्केट कितनी बार नीचे की तरफ गिरी है,
अच्छा, इसको मैं थोड़ा एनालाइज सही से नहीं कर पाया।
है ना।
गिरा तो सर काफी अच्छा उस दिन, और ट्रेड उल्टी तरफ का ले लिया।
अब डेली टाइम फ्रेम पर एकदम सही लेवल है ये आपका। आप देखो लाइफ टाइम हाई पर कर रहा है ये काम, लाइफ टाइम हाई पर ट्रेड कर रहा है।
हाँ सर, मैं जी जी मैं सर,
अरे बहुत आराम से शॉर्ट चलेंगे भाई यहाँ पर।
सर वो उसमें तो नहीं आया, लेवल तो ठीक ही दिख रहे थे, मगर वो बाई साइड का भी बना उसमें पता नहीं क्यों मैंने क्या सोच के आया, शायद मैंने ये सोच के बनाया कि volume गिर रही है करके, डिक्रीजिंग volume है करके।
चले कोई नहीं, हो जाएगा। अब धीरे सिंपल से देख, देखिए एक लेवल से आपका स्टॉक बार बार गिर रहा है, ऊपर जा रहा है, एक नजर में देख करके समझ में आना चाहिए बस। भले आपको स्टॉप लॉस चला जाए, लेकिन देख देखिए इसको क्या लग क्या रहा है। कुछ कोई टेक्निकल एनालिसिस नहीं, यहाँ पर हमारा फलाना पैटर्न बना है, यहाँ पर कोई और पैटर्न बना है, volume इंक्रीज, कुछ कुछ नहीं, जरूरत ही नहीं लो हटा दिए सब,
नहीं नहीं, ये तो देखा ही नहीं सर। एक स्विंग क्रिएट करा, उसके बाद प्राइस निकलने की कोशिश करी है उन्नीस जुलाई के में।
छोड़ दो ये सब सारी चीजें छोड़ दो, टेक्निकल चीजें छोड़ दो, देख के क्या लग रहा है। जिस दिन ये समझ में आएगा ना स्टॉक देख करके फटाक से सब क्लियर हो जाए।
देखिए
जब हम ये बोलते हैं ना कि एक्सपीरियंस से आएगा, तो प-, कई सारे लोग तो समझ जाते हैं कि हाँ जो बात आप बोल रहे हो ना वो सही है, लेकिन कई लोगों को ये लगता है रहमान कि जब हम एक्सपीरियंस बोल रहे हैं तो प-, कुछ बहुत सारी चीजें छुपा ले जा रहे हैं।
जी सर। नहीं नहीं सर, ऐसी बात नहीं है, वो तो सर करने से ही आएगा, ये सब चीज करी तभी पता चला कि हाँ ये ऐसा भी होता है करके।
हाँ, बहुत सारी चीजें जो कि सिर्फ और सिर्फ आपके अनुभव से ही आपको आएंगी, जो कि हम ये बोल रहे हैं ना कि स्टॉक देख करके बस समझ में आए। अब हम ये चीज अभी आपको अब एक्सप्लेन भी करना चाहें कि क्यों हम इसके अंदर अपना शॉर्ट क्यों बना रहे हैं, तो हो सकता है शायद मेरे पास शब्द ही ना हो वो।
जी जी सही है, सही बात है, समझ पा रहा हूँ।
देख करके समझ में आना चाहिए, और जब तक देख करके समझ में नहीं आ रहा तब तक इन टेक्निकल चीजों की मदद आपको लेनी पड़ेगी। और आगे चल करके सारी टेक्निक्स एक, एक साइड, आप सिर्फ आप लेवल ड्रॉ करोगे, वॉल्यूम्स को ऑन कर दोगे, पिक्चर सामने हो जाएगी आपके। एसएल तब भी जाएंगे लेकिन कम जाएंगे।
यस सर, ठीक है, thank you sir.
Okay welcome. ज़्यादा हड़बड़ी मत किया करो रहमान, आप लाइव मार्केट में थोड़ी बहुत हमें लग रहा है हड़बड़ी करते हो, हड़बड़ी से चीज़ें थोड़ी सी बिगड़ती हैं। हालांकि ट्रेड सही है, तीन ट्रेड किए हैं जिसमें से एक एसएल आपने दिया है और लास्ट वीक भी ठीक था, लेकिन हड़बड़ी मत करो। समझ में नहीं आ रहा है जो अभी हमने आपसे बात कही, सभी लोग याद रखो। ट्रेड नहीं करने का अगर एक भी रीज़न आपको दिख रहा है स्टॉक पर तो फिर ट्रेड मत करो। कोई भी ट्रेड एनालिसिस करो, मन में जो होना चाहिए आपके सबकॉन्शियस माइंड में कि ट्रेड्स, ट्रेड को इग्नोर करने का एक पॉइंट मिल जाए बस हमें, जिस वजह से हम वो ट्रेड ना करें। अगर एक भी ट्रेड नहीं मिल रहा है आपको, एक भी रीज़न नहीं मिल रहा, तो फिर कर डालो ट्रेड, फिर वो ट्रेड आपको लॉस नहीं देगा आपको। बोलने में सारी चीज़ें बड़ी आसान लग रही हैं हमको, बोल, लग, बोलते हुए बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन जब करने जाओगे ना तो पसीने छूट जाते हैं। दो ट्रेड या चार ट्रेड का काम नहीं है, बहुत लंबा प्रोसेस होता है ये। समझाने को बड़े फैंसी फैंसी वर्ड हम अच्छी अच्छी बातें बोल दें, सब कुछ कर दें, ठीक है, बहुत अच्छा लगेगा सुनने में आपको। लाइव मार्केट में जाओगे तो हवा टाइट हो जाती है फिर। इसलिए हम आपसे बोलते हैं जितना हो सके लाइव मार्केट में सपोर्ट लो हमसे। अगर हम ट्रेड नहीं कर रहे हैं, क्योंकि कई बार होता है कि हम ट्रेड कर रहे होते हैं तो उस, उस, उस सेशन में फिर हम नहीं। जैसे लास्ट में देखिए, लास्ट ट्रेड क्या हुआ ना, लाइव मार्केट में ग्रुप की क्लास चल रही थी, लाइव मार्केट में चल रही थी और पूरा टारगेट हमको मिल गया एनसीसी के अंदर, और वापस से मार्केट ऊपर चली गई। तो ये काफ़ी बार हम भुगत चुके हैं। तो लाइव मार्केट में थोड़ा बहुत अगर ट्रेड चल रहा होता है ना तो फिर डिस्टर्बेंस हम कोशिश करते हैं हम अवॉइड करें। उस केस में हो सकता है आपको रिप्लाई नहीं मिलेगा, लेकिन अगर हम बैठे हुए हों, आपका मैसेज आया लाइव मार्केट में, तो फटाक से उसका रिप्लाई मिलता है तुरंत, है ना। अनुपम जी हो गए, सचिन हो गए, अक्षय हैं, सभी लोग, जितना हो सके लाइव मार्केट में प्रैक्टिस करो, लाइव मार्केट में क्वेश्चन आंसर करो, क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है। बैक टेस्ट नहीं कि देखो यहाँ से ये करते तो ये हो जाता है, ये करते तो यहाँ पर देखो हम लोगों को वन इस टू ट्वेंटी मिल जाता है, फिर यहाँ पर आप करोड़पति बन जाते। ये सारी चीज़ें बस हवा में ही अच्छी लगती हैं। ओके, तो घनश्याम माइक म्यूट करिए अपना।
सर ए, वो पूछना था सर मेरे को फिर से, अनुपम जी ने जैसा बताया तो एसबीआई बैंक में ना सर, मैंने जानना चाह रहा था सर बस ऐसे कि एसबीआई बैंक में मैंने बाई इस वजह से किया था, इधर पैटर्न बना था सर अपना अ, क्या बियरिश कंटिन्यूएशन।
हम्म। हम्म।
हाँ तो हाँ तो इस वजह से सर मैंने बाय किया था और ऑलमोस्ट मुझे टारगेट मिल गया था, पर उधर से एकदम अचानक गिर गया फिर।
हम्म। हम्म।
तो इस वजह से मैंने वहां पे शॉर्ट किया था, पर मेरे को समझा नहीं एक्चुअली यहाँ पे बाइंग क्यों नहीं करनी चाहिए थी, कि सेलिंग क्यों क्यों वो जो वॉल्यूम्स का बताया उसने, तो मैं समझ नहीं पाया।
जिसको, जिस आपने चार को किया था ना भाई,
हाँ सर, चार को किया।
आप सुनिए अपना मोबाइल एक मिनट हमें जरा हाई कीजिए Whatsapp पर।
हाँ सर, कर दिए सर।
वो ये वाली फॉर्मेशन है,
अच्छा। अच्छा।
आप समझ में आया?
हाँ सर समझ गया।
इस वजह से वहां पर वो फॉर्मेट, इस फॉर्मेट से, हाँ सेलिंग नहीं करनी, इस वजह से वो लेवल आपका चेंज हो गया, वो लेवल आपका खिसक करके एक कैंडल और नीचे आ गया, यहाँ पर आ गया।
इस वजह से, इस वजह से वहां सेलिंग करनी है। अच्छा। हाँ।
जिस वजह से पूरा का पूरा आपका जो पॉइंट ऑफ एक्शन बना वो मिसप्लेस हो गया।
समझ गया पर तो सर मेरे को मतलब पूरा कंफर्मेशन के साथ सर इसने एंट्री दिया था। जो
कंफर्मेशंस के साथ एंट्री, देखिए कंफर्मेशंस के साथ एंट्री दी, अच्छी बात है। हमने वहां पर ये बहस नहीं की कि आपका बाई गलत है या उनका सेल सही है। <clears throat> एक होता है कि मार्केट ही ऐसे चल रही है कि आप जैसा सोच रहे हो सामने वाला उसका जस्ट अपोजिट सोचेगा।
हाँ।
मार्केट ऐसे ही चलती।
हाँ।
अगर आप बाई नहीं करोगे तो हो सकता है सचिन साहब सेलिंग करके प्रॉफिट ना बना पाए। तो मार्केट तो ऐसे ही चल रही है। आपका हमारा व्यू चेंज रहेगा, पहली चीज। दूसरा ये उठता है कि अगर हमारा सेलिंग का व्यू बन रहा है तो क्यों बन रहा है, मेरे पास एक प्रॉपर उसका एक लॉजिक या उसका कोई रीजन है, या अगर आप बाई करने को सोच रहे हो तो क्या उसका कोई प्रॉपर कोई लॉजिक या कोई रीजन है।
हाँ। हाँ।
अगर हमारा सेल का बन रहा है तो क्या है, मेरा मेरा पॉइंट ऑफ व्यू क्या है। देखिए हम क्यों इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग का सोच रहे हैं, क्योंकि प्राइस अपने सपोर्ट्स को बार बार ब्रेक करते हुए आ रहा है नीचे की तरफ। यहाँ पर भी देखिए इसने ब्रेकआउट किया, फिर से देखिए एक कैंडल क्लोजिंग, वापस से देखिए वो हाई volume के साथ प्राइस ने नीचे की तरफ क्लोजिंग कर दी। तो प्राइस टोटली हमको क्या दिख रहा है ना, एक लोअर लो फॉर्मेशन में दिख रहा है, लो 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 फॉर्मेशन में।
हाँ।
सचिन साहब का क्या कहना था कि यहां से ये लो ही हो रहा है, ये अपने रेजिस्टेंस को प्रोटेक्ट कर रहा है, देख रहे हैं।
हाँ।
अगर कोई एक रेजिस्टेंस यहाँ पर ब्रेक हो तो हम बाई कर लें।
यस सर।
प्राइस कंटिन्यूएशन में नीचे की तरफ ही गिर रहा है, तो यहाँ पर उनका बाई का व्यू नहीं बन रहा है। इस वजह से उन्होंने क्या किया ना कि शॉर्ट सेलिंग ही की। आपका क्या मानना था कि प्राइस अगर नीचे की तरफ आ रहा है तो इसने देखिए यहाँ पर सपोर्ट लिए हैं इस जगह पर, तो ये इसका एक सपोर्ट पॉइंट बन गया।
हाँ।
आपका क्या मानना था कि यहां से प्राइस को ऊपर की तरफ जाना चाहिए,
हाँ।
क्लियर है ना, ये भी सही है।
हाँ।
आपने यहां से रिवर्सल का अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू बनाया, आपका माइंडसेट था कि प्राइस यहाँ से रिवर्स हो सकता है, तो एक ग्रीन कैंडल हो सकता है डेली टाइम फ्रेम पर हमें दिख जाए। उनका क्या था कि प्राइस अगर कंटिन्यूएशन में गिर रहा है और अगर वापस इसने सपोर्ट ब्रेक कर दिया तो वो शॉर्ट सेलिंग कर देंगे, और बाई कब तक नहीं करेंगे जब तक प्राइस अपना यहाँ पर रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं कर देता, या तो ये वाली कैंडल या फिर ये वाली जो लाइन है आपकी, इस लाइन के ऊपर जाकर के ट्रेड नहीं करने लगे इस तरह से, तब तक वो बाई नहीं करेंगे।
तो, तो सर मतलब मतलब ये जब भी मैंने यहाँ से बाय किया तो यहाँ पे जो आपने अभी लेवल मार्क की उसके ऊपर पहले क्लोजिंग चाहिए थी, और क्लोजिंग के बाद जो रिटेस्ट आता है उस रिटेस्ट पे हमें बाय करना चाहिए था।
हम्म लोअर टाइम फ्रेम पर।
लो।
अभी क्लियर है?
हाँ सर समझ गया। मतलब यहाँ पे सर एक्चुअली समझा नहीं मैं कि यहाँ पे कि रीड किया कि जैसे प्राइस ब्रेक कर रही है, अपने सपोर्ट्स को प्राइस ब्रेक कर रही है, तो उसको रेजिस्टेंस ब्रेक करने को दिक्कतें आ रही।
हम्म हम्म हम्म
तो मैं ऐसा समझा, जैसा ब्रेकआउट पे देखता हूँ सर मैं, कि उसको सपोर्ट्स ब्रेक इजीली कर रहा है वो, तो वो करते जा रहा है, तो फिर वो समझता नहीं सर मेरे को कि अगर रेजिस्टेंस उसको रेजिस्टेंस ब्रेक करने में अगर प्रॉब्लम आ रही है, तो अगर मैं ऐसा सोचता हूँ सर कि अगर उसको उस लेवल को ब्रेक करने में प्रॉब्लम आती, तो अगर उस लेवल को ब्रेक कर दे और ब्रेक के बाद अपनी कंफर्मेशन के साथ अगर एंट्री दे तो मैं ट्रेड लेता हूँ सर, मतलब मैं इस तरह से देखता हूँ।
हम्म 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 सही है, ले सकते हो।
हाँ तो यही तो मतलब कि सही देख रहा हूँ ना सर, ऐसा पूछ रहा था।
सही है, सही है। बस डेली टाइम फ्रेम के रेजिस्टेंस के पास में लोअर टाइम फ्रेम पर आपको फॉर्मेशंस देखनी है, इतना सा काम करना।
समझ गया सर।
बाकी ये चीज समझ में आई ना, डेली टाइम फ्रेम पर यहाँ पर फॉर्मेशंस क्या बन रहे हैं, प्राइस बार बार अपने सपोर्ट को ब्रेक कर रहा है लगातार।
ठीक है, समझ गया सर। हाँ। हाँ सर। हाँ हाँ, यही एक्चुअली यही कि देखना है हमें कि प्राइस वीक है क्या स्ट्रांग है, इसे देख के समझ के ट्रेड करना है।
हाँ, लेकिन हम हर बार जो चीज बोलते हैं, मार्केट चल चुकी है,
हाँ।
मार्केट चल जाने के बाद में चाहे हम हो चाहे आप, सभी लोग भविष्यवक्ता एक तरह से बन जाते हैं। अभी यहाँ पर मान लीजिए एक तरह से ग्रीन कैंडल अगर बन जाती तो शायद हम उसको भी जस्टिफाई कर देते कि यहाँ पर बाई क्यों करना था, और क्योंकि यहाँ पर एक रेड कैंडल बन रही तो हम उसको बहुत अच्छी तरह से जस्टिफाई कर दे रहे हैं कि यहाँ पर रेड कैंडल ही बननी थी।
हाँ।
तो यहाँ पर ये बिल्कुल भी मत मानो कि रेड कैंडल बन गई और जो हम एनालिसिस कर रहे हैं वो बिल्कुल सही ही कर रहे हैं। एक डाउट का छोटा सा कॉर्नर बचा करके रखो, समझ रहे हैं ना हम बोल, बोलना क्या चाह रहे हैं।
यस सर, समझ।
मार्केट बन जाने के बाद एनालिसिस करना बड़ा आसान होता है। तो जो आप भी सोच रहे थे हो सकता है वो सही है, वो सही होता है। तो जो आपका पॉइंट ऑफ व्यू उसको चेंज मत करना, अपने पॉइंट ऑफ व्यू को मेरी वजह से चेंज मत करना, जैसे रीडिंग करो वैसे ही करना। लेकिन अब मान लीजिए ये कैंडल नहीं बनी है, मंडे को क्या हो सकता है ये डिस्कस करो, चलो क्या हो सकता है मंडे को। क्या ऐसा कोई है जिसमें बोल सकता है कि इसके अंदर बाइंग ही होगी?
नहीं, नहीं बोल सकते।
प्राइस इतना नीचे की तरफ गिर रहा है, इतना नीचे की तरफ गिर रहा है, हम क्या बोले?
हाँ।
चलिए मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पर कल के दिन एक ग्रीन कैंडल बनेगी, आप मार्क करके रख लो। यहाँ पर एसबीआई के अंदर आपको मंडे को एक ग्रीन कैंडल ही देखते हुए मिलेगी, ग्रीन कैंडल ही बनेगी। अब सारी चीजें गलत हो गई ना हमारी, जो अभी तक हमने बोला कि प्राइस अपना लो ब्रेक कर रहा है, फलाना है, ये है, वो है, हो गया।
सारी चीजें एक साइड में, मतलब मार्केट चल जाने के बाद में उसको ऐसे नहीं बोलना है कि हाँ यार ऐसा ही होना था या जो चीज हम सोच रहे थे वो गलत थी। अब मान लीजिए हम ये बोल रहे हैं इसमें ग्रीन बनेगी और कल को बन जाती है रेड, तो अब हम क्या करेंगे? क्या हमारी सारी पढ़ाई लिखाई गलत हो गई? अगर बाई का मौका हमको मिलेगा तो हम बाई करेंगे। मार्केट अगर प्रीवियस कैंडल का लो तोड़ करके नीचे जा रही तो फिर वो चली जाए, फिर हमें मतलब ही नहीं है उससे। हमने यहाँ पर अपने लेवल ड्रॉ कर दिया, हमें एक ग्रीन कैंडल ही एक्सपेक्ट है कि ग्रीन बनेगी। अगर ग्रीन बनेगी तो बाई करेंगे, नहीं तुम छोड़ देंगे, नहीं करेंगे।